सेवन नंबर लक का है और फाइव मनी का है, सिक्स लग्जरी का है। सिक्स सेवन होगा तो लकी फॉर लग्जरी, सिक्स फाइव है तो लकी फॉर मनी
टू और सेवन है तो लकी फॉर इमोशन,
<laughs> है।
मतलब फ्रॉडी है वन नाइन फाइव होते हैं।
मोदी जी के डेट ऑफ बर्थ में Destiny फाइव है उनका, और जब दशा में उनका फाइव आया था तब नोटबंदी हुआ था। करेंटली उनका ट्रिपल फाइव चल रहा है, तो बहुत तेज बुद्धि चल रही है उनकी।
आज मैं एक ऐसी वीडियो लेके आया हूं जहां पर हम बात करेंगे Vedic Numerology का यूज करके किस तरीके से हम अपना करंट ईयर प्रेडिक्ट कर सकते हैं, कैसा जाएगा हमारा साल, कैसे ग्रहों का प्रभाव पड़ेगा मेरे ऊपर, सारी चीजों को डिटेल के अंदर समझेंगे। हमने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई थी, पर आज हम एक तरह का एक मिनी कोर्स करने वाले हैं जहां पर हम हर चीज को डिटेल के अंदर लेके जाने वाले हैं। तो वेलकम.
मेरा नाम है वेदांश वल्लभ, एस्ट्रोलॉजर और न्यूमरोलॉजिस्ट। मेरा इंस्टाग्राम पर पेज है एस्ट्रो वेदांश के नाम से, जिस पे मैं Astrology और लाइफ को कैसे ठीक करें, लाइफ को कैसे ट्रांसफॉर्म करें, इससे रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम Numerology पर बात करने वाले हैं। Numerology से किस तरीके से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं वो बात अलग है, लेकिन Numerology से आप अपने आप को कैसे पहचानें ये हम बात करने वाले हैं।
तो सीधा मुद्दे के ऊपर आते हैं, किस तरीके से मैं अपना चार्ट बना सकता हूँ।
यस यस, वैदिक ग्रिड हम बना सकते हैं। इसके लिए हमें स्क्रीन चाहिए होगी, स्क्रीन पर चलते हैं।
हाँ चलो स्क्रीन पे चलते हैं।
चलिए सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर हम ग्रिड कैसे बनाते हैं। Numerology का जो ग्रिड बनता है, वैसे तो देखो सैफरियल ग्रिड हो गया, Loshu Grid हो गया, नंबर्स हैं सारे, लेकिन वैदिक ग्रिड का एक तरीका है जिसपे हम बाकी के आ, देखते हैं। ये निकलता है three one nine six seven five two eight four. इसको हमें अपने जहन में रखना है, अपने मन में रखना है। बाकी के जो डेट ऑफ बर्थ हम फिल करते हैं इसके बेसिस पर ही फिल करेंगे। एग्जाम्पल के लिए लेके चलते हैं। मान लो हमने लिया ट्वेंटी सेवन नवंबर नाइनटीन नाइन्टी सेवन, तो इसको हम कैसे फिल करेंगे इसको समझ लेते हैं। टू किधर आता है, इधर, तो टू को हमने इधर ही फिल किया, और सेवन नंबर इधर आया तो इधर फिल किया। दो बार वन है तो ये जो वन नंबर है यहाँ पे हमने दो बार वन लिख दिया। ऐसे ही अब एक फैक्ट और है, जो सेंचुरी नंबर होता है वो हम नहीं लिखते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम मान के चलते हैं सेंचुरी नंबर नाइनटीन हंड्रेड से लेकर नाइनटीन नाइन्टी नाइन तक सबका एक जैसा होगा, ठीक है। तो क्योंकि एक जैसा होगा तो एक इक्वल प्रभाव होगा। हम ये भी कह सकते हैं डबल नाइन होगा, लेकिन हम मान के चलते हैं इसको फिल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर नाइन्टी सेवन है, नाइन लिखा, एक और सेवन लिख दिया, ठीक है। इस तरीके से फिल हो गया। दो नंबर और होते हैं, एक होता है साइकिक नंबर और एक होता है Destiny नंबर। साइकिक नंबर निकलता है आपके डेट का टोटल ट्वेंटी सेवन है तो टू प्लस सेवन ये आ गया नाइन। अब Destiny नंबर कैसे निकलेगा? हम two plus seven plus one plus one plus one plus nine plus nine plus seven. अब थोड़ा सा यहाँ पे मैथ्स है, अगर आपको समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो आप पूरा टोटल कर सकते हैं तो भी वही आएगा। हम यहाँ पे नाइन नंबर को नहीं लेंगे, क्योंकि नाइन नंबर लेते हैं तो भी उतना ही आता है, ठीक है। तो इसको अगर हटा देते हैं तो इसका ये भी नाइन हटा दिया हमने, तो वन टोटल आता है। अगर आप टोटल करेंगे तो मैं वो ही बता देता हूँ, टोटल करेंगे तो थर्टी सेवन आएगा, तो उसको टोटल करेंगे तो वन ही आता है, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन है नॉर्मल। तो हमने नाइन नंबर यहाँ लिख दिया इस तरीके से कॉलम में, और वन नंबर लिख दिया हमने यहाँ, तो ये आपका ग्रिड बन गया।
तो अभी एक ग्रिड बना लिया है मैंने, यही कंप्लीट ग्रिड है या और कुछ भी इसके अंदर करना होता है उनको?
हाँ, इसके ऊपर हम दशाएं भी बात करते हैं और उसके बाद Antardasha कैसे निकलती है।
दशा और Antardasha होती क्या है पहले थोड़ा समझाओ।
तो वो दशा क्या है कि आपका ईयर कैसा जाएगा, वो तो आपका बर्थ डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन क्या आप एक जैसे तो पूरे जीवन में नहीं रहोगे, तो आपका कुछ ईयर कैसे जाएंगे, एक पर्सनल ईयर कैसे जाएगा, वो सब हम देखते हैं नंबर के। जैसे फॉर एग्जांपल कि ये मेरा शरीर है, शरीर में कौन सी चीज़ एक्टिवेट होगी, कहीं बाहर जा रहा हूँ काम करने तो पैर से जाऊँगा, ठीक है, कुछ लिख रहा हूँ तो हाथ से लिखूंगा, ठीक है। तो सेम आपके डेट ऑफ बर्थ में कौन सी चीज़ एक्टिवेट होगी, एट नंबर आएगा तो आप कर्म करोगे, फाइव आएगा तो पैसा कमाओगे, वन आएगा तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम दशा Antardasha निकालना सीखते हैं।
स्क्रीन पे चलते हैं, ये भी कैलकुलेट करना सीखा।
तो चलिए हम समझते हैं इसमें आगे दशा कैसे निकालते हैं, क्योंकि ये आपका बर्थ का ग्रिड है। अब पूरे बर्थ में आप ऐसे ही नहीं रहेंगे, कुछ नंबर और होते हैं, जैसे कि जो हम बताएंगे इसके बारे में कि आपका मनी कब आएगा, कैसे आएगा, वो सब हम दशा पे डिपेंड करता है, दशा कैसे चलेगी आप, ठीक है। तो दशा कैसे निकालते हैं, दो होते हैं अपने, एक तो दशा है ना, एक तो हो गया दशा, है ना। दशा को कैसे निकालेंगे, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है 1997, तो हम यहाँ पर दशा निकालेंगे। दशा में आपका जो ईयर है उसमें हम नंबर नाइन ऐड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपका साइकिक नंबर वन नाइन है। अब जो नंबर्स होते हैं one two three four five six seven eight और नाइन, फिर नाइन के बाद वापस से वन नंबर आएगा, फिर टू नंबर आएगा, थ्री नंबर आएगा, फोर आएगा। तो यही सर्किल चलता रहता है इसमें दशाओं में, ईयर में। जैसे कि मान लो वन नंबर आ रहा है तो एक साल के लिए आएगा, दो नंबर आएगा तो दो साल के लिए आएगा, ऐसे नाइन नंबर नौ साल के लिए रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने नाइनटीन नाइन्टी सेवन लिखा तो नौ साल के लिए यहाँ पर एक नाइन ऐड हो जाएगा, ठीक है। हम यहाँ पर अलग कलर करके भी दिखा देंगे आपको। नाइनटीन नाइन्टी सेवन लिखा, नाइन आ गया, फिर हमने इस पर टोटल किया, कितना आता है ये, ये आता है टू थाउजेंड सिक्स, ठीक है। अभी नाइन के बाद वापस से वन आएगा, तो हमने वन नंबर लिखा, ये आ गया टू थाउजेंड सेवन। फिर वन के बाद फिर टू आया, दो साल के लिए टू रहेगा, वन सिर्फ एक साल के लिए रहेगा, फिर दो साल के लिए दो आ जाएगा। अब दो नंबर में क्या होगा इसके बारे में बताएंगे बाद में, पहले हम दशा निकालना सिखा देते हैं। अब हमने लिखा टू थाउजेंड नाइन, ठीक है। फिर तीन साल के लिए तीन आएगा, ये आ गया टू थाउज़ेंड ट्वेल्व, फिर इसके बाद फोर आएगा टू थाउजेंड सिक्सटीन, ठीक है, फिर फाइव आया, छः और पाँच ग्यारह, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ठीक है, फिर सिक्स चल रहा है इसका। अभी इस व्यक्ति का सिक्स नंबर की दशा चल रही है, सिक्स नंबर होता है वीनस का, तो वीनस इज एक्टिवेटेड, अभी वीनस एक्टिवेटेड है इसका, टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन तक वीनस रहने वाला है। ये हो गई दशा, ठीक है। इसके बाद होती है अंतरदशाएं, छोटी छोटी एक एक ईयर में, कि अब ये नौ साल रहेगा तो जरूरी नहीं है नौ साल एक जैसा रहेगा, हर नौ साल की वाइफग्रेट है, अलग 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 वो ईयर का ईयर नंबर होता है, वो भी अलग तरीके से हम समझेंगे।
तो मुझे समझ में आ गया, जैसे हमने ये डेट ऑफ बर्थ ली थी, इस डेट ऑफ बर्थ का हमने ग्रिड बनाया, उसका साइकिल नंबर निकाला, नाइन आया। हमने क्या किया, हमारा जो भी ईयर था 1997 उसमें नाइन ऐड किया। तो अगर आपका 2002 ईयर है मान के चलो और आपका नंबर आ रहा है पाँच, तो आप 2002 के अंदर पाँच ऐड करोगे। फिर जैसे हमने एक ऐड किया, आपका पाँच आ रहा था, पाँच का अगला नंबर इज छः, तो छः करोगे, हमने एक किया, ऐसे कर करके कर करके हमने नंबर निकाल दिए। लास्ट में हमने देखा 2021 के प्लस छः कर रहे हैं तो 2027 आ रहा है। तो अभी का जो टाइम चल रहा है वो 2021 से 27 के बीच का चल रहा है, तो मतलब हमारा जो टाइम चल रहा है वो छः नंबर का चल रहा है। तो छः नंबर का क्या इंपैक्ट है उसको भी डिस्कस करते हैं। अब Antardasha भी कैलकुलेट करनी बता दो।
अब ये हमने दशा निकाल लिया, एक एक ईयर कैसा जाएगा बहुत स्पेसिफिक पता चल जाएगा। बहुत लोग कहते हैं कि 2024 मेरा कैसा जाएगा, आप खुद निकालना सीख जाओगे 2024 कैसा जाएगा। अब इस व्यक्ति का जैसे कि हमने निकाला 2021 से 27 तक छः नंबर चलेगा। अब 2024 स्पेसिफिक क्या नंबर है उसके बारे में समझते हैं। हम निकालते हैं Antardasha. अब एक एक पर्सनल ईयर के लिए एक थोड़ा सा हल्का सा कैलकुलेशन है उसमें कि हमने जो डेट ऑफ बर्थ था twenty twenty seven November one nine nine seven, ठीक है, ये बाकी Numerology से बहुत अलग है इसका पर्सनल ईयर निकालना, और बहुत ही एक्यूरेट निकलता है। कि हमने देखा कि नाइनटीन नाइन्टी सेवन का बर्थ है तो हमें 2023 से 24 तक का निकालना है, नवंबर दो सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस से चौबीस तक का निकालना है, ठीक है। तो इसको कैसे निकालेंगे, ट्वेंटी सेवन नवंबर two thousand twenty three, ठीक है, प्लस सत्ताईस नवंबर को कौन सा दिन था उसका नंबर। अब 27 नवंबर 2023 में मंडे था, ठीक है, तो मंडे यानी मून, मून का नंबर है तो मून को हम टू लिखेंगे, ठीक है। चंद्रमा का दो नंबर है, ये हमने लिख दिया। अब इसको हम टोटल कर लेंगे, कितना आता है, नाइन प्लस टू, इसका हमने टोटल किया one plus one two, two seven nine, plus यहाँ पर हम टू जीरो सेंचुरी नंबर फिर अगेन नहीं लेंगे Antardasha में, ट्वेंटी थ्री को लेंगे फाइव प्लस पाँच, अच्छा नौ नौ अठारह, इक्वल टू नाइन, ठीक है। तो पर्सनल ईयर इसका नाइन नंबर चल रहा है, हमने अभी देखा पर्सनल ईयर नाइन चल रहा है। यहाँ पे हमने नाइन नंबर को एक सर्कल में ले लिया और सिक्स नंबर एक सर्कल में चल रहा है। अब हम पता कर सकते हैं बड़े इजीली कि 2024 इस व्यक्ति का कैसा जाने वाला है।
तो अब Antardasha कैलकुलेट करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट कर देना, ठीक है। तो 1997 में पैदा हुए थे, हम क्या कह रहे हैं 2023 का निकाल रहे हैं। तो 2023 के अंदर सबसे पहले अपना डे चेक करेंगे, हमारा बर्थडे किस डे को आता है। अब मंडे को आता है तो मंडे को वो कह रहे हैं टू है। मैं आपको पूरी लिस्ट दिखा दूंगा किस डे का नंबर क्या है, ठीक है। वो सारे के सारे आप नंबर लिख दो। तो मंडे आ रहा था, हमने टू ऐड कर दिया, टू ऐड करके टोटल आ गया हमारा नौ। तो नौ को हमने अपने ग्रिड के अंदर डाल दिया। तो हमारे ग्रिड के अंदर हमारी Antardasha और Mahadasha दोनों की दोनों आएगी और हमारा इस साल का एक ग्रिड बन जाएगा और वो ग्रिड बताएगा हमारा ये साल कैसा जाएगा। अब थोड़ा ग्रिड को समझने के लिए चलते हैं और मुझे पूरा ग्रिड, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारे हो गए ना, मेरे पास वन वन आ रहा है, मेरे पास टू टू आ रहा है, क्या आ रहा है, तो उसको हम समझते हैं, ठीक है। अब मैंने अपना ग्रिड बना लिया है। अब मुझे नंबर्स का रेलेवेंस बताओ कि किस नंबर का क्या रेलेवेंस है, और थोड़ा सा ये भी बताना कि अगर मेरे ग्रिड के अंदर ये नंबर आ रहा है तो मेरी लाइफ पे उसका कैसे इम्पैक्ट पड़ने वाला है फाइनेंशियली या फिर बाकी चीज़ों के ऊपर।
वन नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सिंगल आता है उसकी मीनिंग अलग है, वन नंबर दो बार आता है उसका मीनिंग अलग है। तो इसको हम समझते हैं, ठीक है। तो वन नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सिंगल आता है, जैसे नरेंद्र मोदी के चार्ट में सिंगल वन आता है, सेवनटीन का डेट ऑफ बर्थ है उनका, वन नंबर आता है। और जैसे कि राहुल गांधी है, है ना, उनके डेट ऑफ बर्थ में दो बार वन आता है, तो उसका क्या मीनिंग है। किसी की डेट ऑफ बर्थ में तीन बार वन आता है, जैसे नवंबर में दो बार वन आ गया, तो उसका क्या मीनिंग है, इसके हम देखते हैं। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सिंगल वन है तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर है। अगर दो बार वन आता है तो ये थोड़ा वीक हो जाता है, थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंट हो जाता है, अपनी बात को प्रूफ करना चाहता है। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में वन नंबर पर Destiny नंबर जो हमने अभी निकालना सीखा था, अगर Destiny नंबर का एक कॉम्बिनेशन बन जाता है कि वन नंबर है प्लस Destiny नंबर भी है, तो उसकी पावर, मैं मानता हूँ सन जो वन नंबर सन का है तो सन की क्वालिटी का मल्टीप्लाई बाई टू हो जाता है उसका। तो ऐसे हम वन नंबर की क्वालिटी देखते हैं। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में वन नंबर है लेकिन Destiny वन नहीं है या साइकिक वन नहीं है, तो वन नंबर की क्वालिटी अगर सिंगल है तो ठीक है, बाकी के नंबर वन वीक हो जाते हैं, सन की क्वालिटी कम हो जाती है, उसके अंदर ईगो कम रहेगा, उसके अंदर अंडर कॉन्फिडेंट रहेगा,
मतलब हम ये कह रहे हैं कि अगर हम वन की प्रॉपर्टीज़ की बात करके चले, जो कि एक तरह का सन है, फादर फिगर है या फिर राजा है, तो बेसिकली हम ये सारी चीज़ों के बारे में बात कर चुके हैं, पुरानी वीडियो देख लेना।
हाँ।
तो यहाँ पे स्क्रीन पे भी लिख देते हैं वन का मतलब क्या होता है। अगर कोई वन नंबर है, सिंगल वन है तो स्ट्रॉन्ग है। अगर Destiny या साइकिक नंबर आ जाता है वन और अंदर भी वन है तो ये नंबर और पावरफुल हो गया।
बहुत पावरफुल हो,
और अगर मेरे डेट के अंदर तीन बार नंबर वन आ गया और ये नंबर नहीं है तो वो नेगेटिव हो रहा है।
तो वो नेगेटिव हो गया।
तो वन टू थ्री फोर जितनी बार हो रहा है नेगेटिव है। अब Destiny भी आ रहा है वन, साइकिक भी आ रहा है वन, एग्जाम्पल के लिए, और वैसे भी एक वन है।
तो ऐसे लोग वो काम कर सकते हैं जो कोई नहीं कर सकता। मतलब हर लोग हार मान जाते हैं, अगर ऊंची ऊंची दीवार भी है ना तो वो भी उसको फलांग लेंगे। ऐसी बात कहेंगे कि मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा, बहुत कभी कभी हवा में बात भी कर देते हैं, लेकिन वो कर सकते हैं ये लोग। और वन नंबर ज़्यादा आ गया तो वो कम हो गया।
अब अगर एक की बात करके चले, इसके अंदर अगर दशा दिशा हमारी एक की चल रही है तो कैसे असर होगा इसका?
अगर एक आपका डेट ऑफ बर्थ में है ऑलरेडी और एक की दशा आ जाए तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की बात होगी यहाँ पर, आपका नेम की बात होगी, आप फेमस हो सकते हैं, कॉन्फिडेंस बढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पर हमने अगेन बात करी डबल वन आ गया, ठीक है, वन सिंगल है तो अच्छा है, आप ऑलरेडी अच्छे हो, लेकिन जब डबल वन आ गया तो यहाँ पर ऐसे सिनेरियो बनेंगे कि आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है।
दशा दिशा अगर डबल वन कर रही है तो वो अच्छी नहीं है, पर अगर मेरा Destiny ऐड कर रहा है तो अच्छा है।
बहुत अच्छा है। अगर आपका ऑलरेडी ग्रेड बहुत अच्छा है, ऑलरेडी आपका बर्थ बाई बर्थ आपका ग्रेड अच्छा है, तो वहाँ पर दिक्कत इतनी नहीं है अगर वन की दशा आ जाए तो। अगर आपका डेट ऑफ वन नंबर नहीं है और वन आ गया दशा में, तो वो साल आपका बहुत अमेजिंग जाएगा, जिसमें आप बहुत लोगों से मिलोगे, आपका कॉन्फिडेंस बहुत आसमान छुएगा उस समय पर, और आप बहुत ग्रो भी करेंगे अपनी लाइफ में। एक कुछ कॉमन नंबर होते हैं करियर में कैसे ग्रो होते हैं वो एंड में बताएंगे, लेकिन यहाँ पर हमने वन नंबर की दशा अगर आती है तो वन नंबर सन की क्वालिटीज़ आपकी लाइफ में इंक्रीज करेंगी।
टू नंबर की बात करके चले तो
अगर टू नंबर की बात करें तो टू नंबर के पीछे एक थोड़ा सा अलग है। टू नंबर होता है माँ का, मदर का, इमोशनल का। बहुत इमोशनल होते हैं टू नंबर वाले लोग, जिसका डेट ऑफ बर्थ, अगर आपका date of birth two number ग्यारह तारीख या बीस तारीख या उनतीस तारीख का जन्म हुआ है तो टू नंबर आपके पास साइकिक नंबर का है, तो टू नंबर तो ठीक है। लेकिन अगर टू नंबर में मल्टीपल टू हो जाते हैं, जो आजकल दो हज़ार के बाद जितने भी बच्चे पैदा हो रहे हैं इनके पास टू नंबर कॉमन है। नाइनटीन जो हमने स्टार्टिंग में बताया था ग्रेड बनाते समय कि जो हम सेंचुरी नंबर को नहीं ले रहे हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पे हम ब्रॉड में ले लेते हैं कि सेंचुरी नंबर जो नाइनटीन हंड्रेड से लेकर नाइनटीन नाइनटी नाइन तक जितने बच्चे पैदा हुए हैं ज़्यादातर हिम्मत वाले थे, बहुत हिम्मत थी उनके अंदर। जो दो हज़ार वाले बच्चे पैदा हो रहे हैं ये सब थोड़े से इमोशनल हैं, दबे शांत हैं, दबे दबे से हैं, लेकिन मैं सबकी नहीं कह रहा, हम अगेन कह रहा हूँ ग्रेड बनाएंगे, ग्रेड को समझो। अगर वन और नाइन आ गया तो ठीक है, तो टू नंबर अगर ज़्यादा बार आ गया, जो जो लोग दो हज़ार बाईस में पैदा हुए तो आप देखना अभी तो बहुत छोटे हैं, बहुत इमोशनल होंगे, बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे। दो हज़ार दो के बच्चे जो होंगे बहुत इमोशनल होंगे। एक कुछ समय पहले चला था कि ग्यारह ग्यारह ग्यारह, तो इस समय बच्चे जो पैदा हो रहे हैं तो बहुत लकी होंगे। यस लकी होंगे, वो बात अलग है, लेकिन उनके में आप कॉमन देखिए, ग्यारह का टोटल टू हो गया, पूरे ग्यारह ग्यारह का टोटल करेंगे तो कितनी बार वन आ गया, बहुत इमोशनल होगा वो व्यक्ति, वो दबा दबा सा अंडर कॉन्फिडेंस सा होगा। और टू नंबर की हमने ये बात कर ली, टू नंबर का सिर्फ दो ही टाइप है, टाइप है। एक टू नंबर सिंगल हो गया वो बहुत अच्छा है, मैनी टू हो गए थोड़ा सा डिप्रेसिव सा रहेगा, टेंशन में रहेगा, जल्दी एडिक्शन में पड़ सकता है और सेंटिमेंट्स उसके अंदर होंगे,
टू एक बार आ रहा है तो बंदा इमोशनल है, टू मल्टीपल बार आ रहा है तो और इमोशनल है, जितना ज़्यादा होता जाएगा। और अगर किसी का नंबर में टू आ रहा है और Destiny भी टू आ गया तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया।
वो इमोशनल उसके भरेंगे और साथ में इतना अटेंशन सीकर होगा कि उसको अगर अटेंशन ना मिले तो वो इस बात में टेंशन में चला जाएगा कि मुझे कोई अटेंशन नहीं मिल रही। केयरिंग वाला व्यक्ति रहेगा नाइन टू नंबर वाला।
अब अगर मान लो दो आ रहा है दिशा दशा के अंदर,
अगर दो नंबर आता है तो आपको बहुत ज़्यादा उस पीरियड पर इमोशनल हो जाएंगे और इमोशन का सामना आपको करना पड़ेगा। कुछ भी हो सकता है, कोई भी रीज़न हो सकता है इसके पीछे। अगर मल्टीपल टू हो गया या इसके पीछे का टू पे सिर्फ दो ही टाइप है, सिंगल या मैनी, बस इसमें कोई Destiny या साइकिक नहीं लगाना। अगर दशा में भी टू नंबर जुड़ गया तो आप उस साल के लिए बहुत इमोशनल रहेंगे, इमोशनल डिसीजंस लेंगे, तो यहाँ पे बच के रहना है, ये इमोशनल डिसीजंस हमें नहीं लेने।
थ्री की बात करके चले,
अगर हम थ्री की बात करते हैं, थ्री नॉर्मली जुपिटर का नंबर है और थ्री नंबर वाले लोग लर्नेड होते हैं, बहुत कुछ कुछ नया सीखना चाहते हैं। और थ्री नंबर की क्वालिटी जो होती है, ऐसे लोग अपनी फैमिली से टच में रहते हैं। थ्री नंबर जिसके डेट ऑफ में आता है, मैंने ज़्यादातर अपने उनके पास फैमिली से कनेक्ट वाले लोग होते हैं। थ्री नंबर अगर मिसिंग है तो वो कहीं ना कहीं अपने घर से दूर चले जाते हैं, कहीं अपने फैमिली से दूर हट के काम कर रहे होते हैं। तो थ्री नंबर के पास मैंने देखा थ्री नंबर वाले लोग मैनेजमेंट स्किल्स बहुत अच्छी होती है, स्पिरिचुअल होता है। अब बात करते हैं अगर मल्टीपल थ्री आ गया तो क्या होगा, ठीक है। अगर मल्टीपल थ्री आ गया, इसमें बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि अगर Destiny का थ्री है तो ऐसा व्यक्ति बहुत ज्ञानी होगा। देखो दो बात करते हैं यहाँ पर, अगर थ्री आपके पास मल्टीपल है तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा ढोंग या पाखंड में भी चले जाते हैं और थोड़े शो ऑफ में चले जाते हैं, मतलब बहुत इतना शो ऑफ करेगा, ज्ञानी होगा नहीं होगा उस पर भी हम समझ लेंगे कि आप ओशो का ग्रेड बना लो या फिर श्री श्री रविशंकर का ग्रेड बना लो, विवेकानंद का ग्रेड बना लो, इन सब के डेट ऑफ बर्थ में आप समझ सकते हो कि अगर थ्री नंबर आ गया और Destiny का भी थ्री आ गया तो वो ज्ञानी भी होगा, शो ऑफ भी करेगा। लेकिन अगर Destiny नहीं है, साइकिक नहीं है, थ्री थ्री मल्टीपल आ रहा है तो उसके पीछे का रेस्ट अब वो ही जाने उनके पास क्या ज्ञान होगा, ठीक है। लेकिन शो ऑफ बहुत करेंगे वो, इस तरह शो ऑफ थोड़ा सा आ जाता है थ्री नंबर में।
ठीक है, अगर थ्री Destiny या साइकिक में आ रहा है तो बंदा ज्ञानी होगा और शो ऑफ तो होगा ही होगा, और थ्री मल्टीपल बार आ रहा है और Destiny साइकी में नहीं है तो शो ऑफ तो पक्का होगा, ज्ञानी हो या ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं है। अगर थ्री की मेरी दशा या Antardasha चल रही है तो वो कैसे इंपैक्ट करेगा मल्टीपल में?
अगर थ्री नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में आ गया तो थ्री नंबर थोड़ा सा हेल्थ वाइज इशू देता है, जैसे कि पेट में, स्टोमक में कुछ इंडाइजेशन रिलेटेड कुछ इशू दे देगा। लेकिन थ्री नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में दशा में आ रहा है तो ये थोड़ा आपका ज्ञान बढ़ाएगा, नॉलेज बढ़ाएगा, आपको कुछ नया सीखना हो। लेकिन मल्टीपल थ्री है तो वो लाइफ के लिए थोड़े चैलेंजेस है, वो करियर वाइज इतना अच्छा नहीं है मल्टीपल थ्री। और आपके डेट ऑफ बर्थ में थ्री नंबर नहीं है और सिंगल थ्री आ जाए, मैं एक बात मानता हूँ कि आपके डेट ऑफ बर्थ में जितने नंबर कम है उतना अच्छा है, क्योंकि दशा में वो आपको रिजल्ट बहुत अच्छा देगा। जो मल्टीपल बहुत सारे डेट ऑफ बर्थ बना हुआ है, अच्छा है, वो आपका बर्थ, वो जो आपका ग्रोथ है, जो आपका बेस है, बहुत अच्छा बना हुआ है, ठीक है। तो आप उस चीज़ को मैनेज कर लेंगे। अगर आपका नेचुरल थ्री अच्छा है और दशा में थ्री एडिशनल आ गया तो वहाँ पर आपको कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ एफर्ट्स आपको लगाने पड़ेंगे सीखने के लिए, लर्न करने के लिए, वो आपका साल सीखने वाला होगा।
चार नंबर की बात करें तो
चार नंबर की बात करें, चार नंबर वाले राहु का नंबर है, जीनियस होते हैं ऐसे लोग। चार नंबर अगर सिंगल है तो वो अच्छा नहीं होता। अगर वो इसमें भी है कि अगर दो बार चार आ जाए तो ठीक है, तीन बार चार अच्छा नहीं है। इसमें जो ऑड में जो चार आ जाए वो अच्छा नहीं है। चार नंबर स्पेशली खर्चा कराता है। चार नंबर जिसके डेट ऑफ बर्थ में आता है वो लोग बहुत खर्चीले होते हैं, पैसा दबा के खर्च करते हैं। चार नंबर वाले लोग इंजॉय करते हैं अपनी लाइफ को और साथ में ट्रैवलिंग का नंबर है। चार नंबर जिसके में आता है वो खूब ट्रैवल करता है, वो एक जगह टिक के नहीं बैठ सकता। और चार नंबर वाला एडवेंचरस होता है, ईजिली ट्रैवल नहीं करेगा, वो चला जाएगा कसौल चला जाएगा या फिर ऐसे पहाड़ों पे जाएगा जहाँ पर हमें रिस्क लगे, लेकिन वो रिस्क टेकर होता है चार नंबर वाला। चार नंबर वाले लोग ज़्यादातर ऑर्गेनाइज होते हैं, अपने काम को बहुत डिले करते रहते हैं और प्रोकास्टिनेशन उनके अंदर सबसे ज़्यादा होता है। अगर अब यहाँ पर मल्टीपल में बात कर लेते हैं, अगर चार नंबर आपका सिंगल है और चार नंबर अगर दो बार है तो एक बार के लिए ठीक है, बच गया, ठीक है। लेकिन चार नंबर वाले जीनियस बहुत होते हैं, मैंने देखा बहुत जीनियस होते हैं, उनसे जो बात कर लो कुछ अलग ही उनका पर्सपेक्टिव होता है चार नंबर वालों। नॉर्मली लोग कहते हैं राहु का नंबर है तो चार नंबर को नेगेटिव मानते हैं, बट मैं नेगेटिव नहीं मानता। हर्षद मेहता को आप देख लो, चार नंबर उनके डेट ऑफ बर्थ में आता है। राकेश झुंझुनवाला चार नंबर डेट ऑफ बर्थ में आता है। चार नंबर वाले लोग इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छे माने गए हैं। मैंने एक इस पर थोड़ा रिसर्च किया था कि चार नंबर अगर डेट ऑफ बर्थ में आता है और फाइव नंबर भी आ जाता है, फाइव नंबर की बात नहीं करी, थोड़ा बता देता हूँ। फाइव नंबर अगर आ जाता है, चार नंबर भी आ जाता है, ऐसे लोग खूब इन्वेस्टमेंट से, शेयर मार्केट से खूब पैसा कमाते
तो अगर चार सिंगल बार आ रहा है तो बेकार है, डबल आ रहा है तो अच्छा है, तीन बार आ रहा है फिर बेकार है। तो मतलब लॉजिकली इवन में आ रहा है तो इट्स गुड, ऑड में आ रहा है तो बेकार है।
हैं। एक फैक्ट तो बताता हूँ, चार नंबर राहु का नंबर है, तो राहु क्या था, उसका शरीर नहीं था, सिर्फ ऊपर का सिर। तो राहु ने के पीछे बहुत बड़ी स्टोरी है कि राहु ने झूठ बोलकर देवताओं में बैठकर अमृत पान किया था। तो राहु वाले व्यक्ति कि कैसे भी करके देवताओं में बैठ जाते हैं, मतलब कुछ बड़ा कर सकते हैं, कुछ फ्रॉड भी कर सकते हैं, कुछ भी अचीव कर सकते हैं किसी भी हद तक जाकर। लेकिन मैंने देखा है चार नंबर थोड़ा सा लोअर पोर्शन पे हेल्थ इशू दे देता है, क्योंकि राहु को स्टोरी जो थी सिर्फ उसका काट दिया था विष्णु भगवान ने, तो वो नीचे का पार्ट उसका काम का नहीं रहा, चाहे वो देवता में बैठ गया था, लेकिन थोड़ा सा इसमें हेल्थ वाइज इशू लग जाते हैं। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रख के चलें और चार नंबर के हम एंड में कुछ रेमेडीज बताएंगे तो उस पर थोड़ा सा फोकस करें।
अब अगर चार आ रहा है Antardasha के अंदर या दशा के अंदर तो कैसे कंसिडर हो रहा है?
चार नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में आ गया और दशा Antardasha में भी आ गया आपके बर्थ चार्ट में, तो चार नंबर आपको खर्चा कराएगा, एक्सपेंस कराएगा और ट्रैवल कराएगा और कुछ रिस्क आप उठा सकते हैं उस साल पर। और अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में फाइव नंबर भी है तो वो रिस्क आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। फोर नंबर नॉर्मली अच्छा नहीं माना जाता और फोर नंबर अगर नॉर्मली अगर आ रहा है तो उस समय पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और मैं देखता हूँ या रिकमेंड करता हूँ, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में फाइव जैसे दशा का चार है और Antardasha का फाइव आ गया तो आप यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं। आप मैं रिकमेंड करता हूँ यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स करिए।
पाँच नंबर।
पाँच नंबर के बारे में बताते हैं। पाँच नंबर वाले लोग होते हैं मनी माइंडेड और बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। और पाँच नंबर का एक डायलॉग आता है कि पैसा ही भगवान है उनके लिए। पैसा पैसा बहुत करते हैं, हर चीज़ पे पैसा, हर रिलेशन में पैसा तोलते हैं, मनी माइंडेड होते हैं। और साथ में पाँच नंबर वाले लोग अच्छी नेगोशिएशन स्किल्स होते हैं। अगर मान लो मेरे में पाँच नंबर नहीं आता, किसी और के में पाँच नंबर आता है, आप कोई बिजनेस डील करने जा रहे हो तो पाँच नंबर वाले को साथ ले जाओ तो आपकी अच्छी बिजनेस डील कर ले। और स्पेशली अब इस पर भी अब मैं आगे बताऊंगा कि अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में नाइन नंबर सिंगल है तो पाँच है तो बहुत अमेजिंग है, बहुत अमेजिंग, बहुत पैसा कमा लेगा वो। और मैंने इस पर रिसर्च बहुत किया हुआ है, आपको दिखाऊंगा बाद में कि नाइन नंबर या फाइव नंबर आपके पास है, बहुत जितने भी मिलियनर बिलियनर हुए हैं सबों के डेट ऑफ बर्थ में पाँच नंबर कॉमन देखा है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं मल्टीपल पे, ठीक है। अगर एक चीज़ बता देता हूँ, पाँच नंबर वाले थोड़े हार्श होते हैं, ठीक है, बोलने में बहुत स्ट्रेट होते हैं, सीधा बोलते हैं। अब पाँच नंबर की जो मल्टीपल नंबर हो जाते हैं, पाँच नंबर मल्टीपल हो गया तो यहाँ पर आपके पास चॉइस है, मल्टीपल पाँच हो गया तो ऐसे व्यक्ति money minded, highly money minded हो जाते हैं, दिमाग बहुत तेज दौड़ता है उनका। जैसे विजय माल्या, उनके डेट ऑफ बर्थ में दो बार पाँच आता है, बहुत मनी माइंडेड। लेकिन अब आपके ऊपर चॉइस करता है कि आप उसको किस तरीके से लेते हो। फॉर एग्जाम्पल कि जो टेररिस्ट होते हैं उनके पास भी वही बल है, जो आर्मी है उनके पास भी वही सेम बल है। अब दोनों की किसके लिए लड़ रहे हैं वो, क्या सेंस है? तो डबल फाइव आता है तो एक पावर है आपके पास पैसा कमाने की, बुद्धि आपकी बहुत तेज है, तो आपके लिए है कि आप फ्रॉड भी करो या नहीं करो, अच्छे के लिए करो। मोदी जी के डेट ऑफ बर्थ में Destiny फाइव है उनका, और जब दशा में उनका फाइव आया था तब नोटबंदी हुआ था। करेंटली उनका ट्रिपल फाइव चल रहा है, तो बहुत तेज बुद्धि चल रही है उनकी, कुछ ना कुछ तो ऐसा करने वाले हैं वो, ठीक है। तो मल्टीपल फाइव वाले लोगों के पास एक पावर होती है पैसा कमाने की, पैसा अट्रैक्ट करते हैं, पैसा मैनेजमेंट अच्छा कर लेते हैं पाँच नंबर वाले।
तो मतलब लॉजिकली पांच मल्टीपल बार आ रहा है तो पॉजिटिव ही है थ्रू आउट, पांच नेगेटिव है ही नहीं।
यस, नेगेटिव देखो हेल्थ वाइज थोड़ा सा नेगेटिव है। पाँच नंबर अगर ज़्यादा बार आ गया तो हेल्थ वाइज नींद नहीं आएगी उसको, रात में सोते समय इनसिक्योरिटी रहेगी, टेंशन, तो टेंशन इस तरीके की इनसिक्योरिटी वाली टेंशन रहेगी। और मरकरी का नंबर है, बुध का नंबर है, तो बुध स्किन इशूज देता है, रेस्पिरेटरी इशू देता है। इसके अलावा मैं देखो नॉर्मली बात आपको बताता हूँ, नॉर्मली करियर पे, रिलेशनशिप पे ज़्यादा बात करता हूँ। फाइव नंबर मल्टीपल आ जाता है तो वो रिलेशनशिप के लिए अच्छा नहीं है, करियर के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अमेजिंग नंबर है फाइव।
अगर पांच आ रहा है इसके अंदर दशा या Antardasha के अंदर तो क्या करना?
पाँच नंबर की बात करते हैं, पाँच नंबर तो बहुत अमेजिंग नंबर है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। पाँच नंबर अगर आपके में कैसे भी आ रहा है, आप ग्रो ही करने वाले हैं, मनी पैसा सबसे ज़्यादा आएगा। पाँच नंबर होता है कैश का, ठीक है। मैं आ, मानता हूँ कि पाँच नंबर आपके डेट ऑफ बर्थ में है तो कैश की कमी आपके पास कभी नहीं रहेगी। और मल्टीपल में आ गया तो वहाँ पर आप मोटा कैश डील करोगे उस समय पर। अब देखो ये मैटर करता है आपकी पास्ट दशाएं कैसी चलती आ रही हैं। हो सकता है कि आप बैंक में जाकर बहुत सारा कैश जमा कर रहे हो या फिर वो मैनेज कर रहे हो, ज़रूरी नहीं है, वो सब पूरा पास्ट का देखकर पता चलेगा कि आप लाइफ में कितना ग्रो करोगे। लेकिन अगर दशा में पाँच नंबर आ गया तो आपको पैसे तो आपको डील कराएगा, ग्रो आपको सबसे ज़्यादा।
सिक्स नंबर।
अब सिक्स नंबर बात करते हैं। सिक्स नंबर है कुबेर का खजाना। सिक्स नंबर शुक्र का है, ठीक है, रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा नंबर है। सिक्स नंबर आर्ट के लिए बहुत अच्छा नंबर, जितने भी एक्टर बनते हैं ये सिक्स नंबर वाले लोग बनते हैं। सिक्स नंबर अट्रैक्शन का नंबर है, अट्रैक्टिव है। जो हीरा होता है सौ लोगों में से एक अलग ही दिख जाएगा सिक्स नंबर वाला। सिक्स नंबर वाला फैशन ओरिएंटेड होता है, फैशन करता है, अलग ही दिखता है। और सिक्स नंबर वीनस का नंबर है, शुक्र का, शुक्र यानी वीआईपी, ठीक है, सब कुछ में हर चीज़ में वीआईपी। उसके पास होगा तो आईफोन होगा, उसके पास बहुत महंगे से महंगी चीज़ें होंगी, वार्डरोब खोल के देखें। अब मैं इसमें एक लॉजिक को बताता हूँ कि मान लो मैं अगर आपके किसी के घर में गया, ठीक है, कि घर में घुसते ही देखा उसके घर में लग्जरी चीज़ें रखी हैं, पिंक कलर का चीज़ें रखी हुई हैं, बहुत अच्छी तरीके से उसने दिखा रखा है अपने घर को, ठीक है, तो वहाँ पर दिख जाता है कि पाँच नंबर सिक्स नंबर का प्रभाव सबसे ज़्यादा है उसके अंदर, ठीक है। सिक्स नंबर हो गया लग्जरी, और साथ में सिक्स नंबर अट्रैक्शन का है। अगर आप मेल हैं तो आपके पीछे लड़की भाग के आएगी, लड़के हैं तो अपोजिट जेंडर भाग के आता है सिक्स नंबर के पास, ठीक है। अब सिक्स नंबर के मल्टीपल बात कर लेते हैं। अगर मल्टीपल है तो सिक्स नंबर जब मल्टीपल होता है तो ये थोड़ा सा खर्च खर्च का नंबर है, बहुत खर्चा कराता है। सिक्स नंबर रिलेशनशिप के लिए मल्टीपल सिक्स, क्लियर बोल रहा हूँ, मल्टीपल सिक्स रिलेशनशिप के लिए अच्छा नहीं होता। जब भी मल्टीपल सिक्स आ जाता है तो रिलेशनशिप में ब्रेकअप्स होते रहते। थोड़ा सा जब हेल्थ के बारे में बात करें तो ट्रिपल सिक्स या डबल सिक्स अगर आ जाता है तो हेल्थ में कंसीव होने में दिक्कत आती है, थोड़ा सा जो हमारा ई एन टी है उसमें दिक्कत आ जाता है। स्पेशली मैंने ज़्यादातर जब चाइल्ड बर्थ हो रहा होता है तो उसमें ट्रिपल सिक्स डबल सिक्स थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है दोनों के लिए, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, स्पेशली लड़कियों में अगर ट्रिपल सिक्स हो, हो गया तो वो अच्छा नहीं होता, स्पेशली कंसीविंग के लिए, ठीक है। और ट्रिपल सिक्स रिलेशनशिप के लिए कहाँ पर ख़राब होता है, ट्रिपल सिक्स वाले लोगों का लड़कियों से स्पेशली नहीं बनती। आपने देखे होंगे कि एक लड़की है या आ, कोई गर्लफ्रेंड है, ठीक है, उसकी अपने सास से नहीं बन रही या रिलेशनशिप में फीमेल से नहीं बन रही। सिक्स नंबर का फीमेल से ही नहीं बनती, चाहे लड़का हो चाहे लड़की। सिक्स नंबर के पीछे का बस ये रहस्य।
तो अगर सिंगल है तो लग्जरी है, मल्टीपल बार है तो कलेश है, <laughs> है ना?
कलेश।
तो मतलब मल्टीपल बार नहीं होना चाहिए। और अगर इसमें Destiny आ रहा है तो
Destiny आ गया, लग्जरी होगी, लेकिन वहाँ पर कलेश।
कलेश और बढ़ेंगे। अगर छः आ गया मेरी दशा या Antardasha के अंदर,
अगर छः नंबर आ गया तो छः नंबर आपको अट्रैक्टिव बनाएगा। कोई ना कोई ऐसे सिनेरियो बनेंगे कि आपको अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है, आपको अपनी सेल्फ जो आपका फैशन है, आपका किस तरीके से आप ग्रूमिंग,
मतलब ये भी लॉजिकली हाइटेंड ही कर रहा है जो छः की प्रॉपर्टीज है।
हाँ छः नंबर की प्रॉब्लम उनको बढ़ा ही रहा है।
उनको बढ़ा ही रहा है।
और लेकिन सिक्स नंबर अगर मान लो सिक्स नॉर्मल आपके डेट ऑफ बर्थ सिंगल सिक्स है और मल्टीपल सिक्स आ गया तो हाईली चांसेस हो, मैं रिकमेंड करता हूँ उस समय पर कि अगर आप कुछ फैमिली प्लानिंग कर रहे हो तो वहाँ पर थोड़ा बचो, उस साल के लिए थोड़ा बचना है आपको। अगर दशा में आ गया छः साल के लिए आएगा तो वहाँ पे आपको कुछ रेमेडीज़ करनी पड़ेंगी दोनों को, और आपके और आपके पार्टनर पे, दोनों पे अगर सिक्स नंबर ज़्यादा चल रहा है तो उस पर थोड़ा सा रेमेडीज़ करेंगे और संभल के चलना है वहाँ पर। लेकिन करियर के लिए अच्छा है, आपको ग्रोथ दिलाएगा। डबल सिक्स भी लग्जरी ग्रोथ दिलाता है और डबल सिक्स डेट ऑफ बर्थ में अगर आ जाता है या दशा में आ जाता है, ज़्यादातर ऐसे लोग लाइफ स्टाइल में पैसा खर्च कर रहे हैं, मतलब अपना घर सही कर रहे हैं, गाड़ी ले रहे हैं, कुछ लग्जरी इन्वॉल्व कर रहे हैं अपनी लाइफ में। सिक्स नंबर उसके पास सबसे ज़्यादा दिखेगा, आसपास लड़कियां घूम रही हैं, इस तरीके का सिक्स नंबर का प्रभाव सबसे ज़्यादा पड़ता है जब दशा में आ जाता है।
और सेवन की बात करके चले तो
सेवन की बात करते हैं। सेवन नंबर वाले होते हैं बहुत लकी पर्सन। सेवन नंबर वाले लोगों को मैंने बहुत ट्रैवलिंग में बहुत अच्छे होते हैं। सेवन नंबर को हम और समझते हैं, सेवन नंबर होते हैं केतु का, यानी केतु का आपने फोटो में देखा होगा, सिर नहीं है उसका, नीचे का पार्ट है, तो इंट्रोस्पेक्शन में बहुत अच्छे होते हैं। अगर इन्वेस्टिगेट कराना हो, कुछ पता लगाना हो तो सेवन नंबर वालों के पास देखिए, वो पता लगाने में, क्यूरियोसिटी में बहुत हाईली क्यूरियोसिटी उनके पास होती है। हमारे सर कहते थे कि अगर डेट ऑफ बर्थ में सेवन नंबर आ गया तो वो बाल की खाल उतारता है। अगर अभी मल्टीपल सेवन की बात करते हैं, मल्टीपल सेवन आ गया तो बाल की खाल की खाल उतारता है, ठीक है। अगर मल्टीपल सेवन आ गया और सेवन, मैंने ज़्यादातर देखो चार बार से ज़्यादा सेवन नहीं होता किसी भी डेट ऑफ बर्थ में, चार से ज़्यादा नहीं होता। चार बार आ गया सेवन तो उससे बात मत कर लेना। मुझसे मुझे समझाया था किसी ने, सेवन नंबर ज़्यादा आ गया तो वो पूछेगा सबसे पहले Astrology है क्या, Astrology के बारे में डीप में चला जाएगा कि ये क्यूरियस, बहुत हाईली क्यूरियस, हर चीज़ में जाएगा, डीप में जाएगा। सेवन नंबर, सेवन नंबर थोड़ा कंफर्ट का नंबर है, लाइफ थोड़ी ईजी होती है सेवन नंबर वालों की, सब कुछ मिलता है, थोड़ा जल्दी मिलता है सेवन नंबर। सेवन नंबर रियलाइजेशन उसका है, फुलफिलमेंट ऑफ डिज़ायर का है, ठीक है, आपकी डिज़ायर जल्दी फुलफिल होंगी। अगर दशा में सेवन आ गया, मान लो डेट ऑफ बर्थ में नहीं है, दशा में सेवन आ गया तो आपकी लाइफ थोड़ी ग्रो होने वाली है। और सात साल के लिए आता है सेवन नंबर। अब मल्टीपल सेवन की हम जब बात कर रहे हैं तो मल्टीपल सेवन अगर आ जाता है थोड़ा कन्फ्यूज़न बढ़ा देता है लाइफ, आप जल्दी से डिसीजन नहीं ले पाते। मैं मानता हूँ सेवन नंबर मल्टीपल अगर आता है या आपके डेट ऑफ बर्थ में है तो आप स्पिरिचुअली बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हो कोई भी काम को। और सेवन नंबर मल्टीपल हो चाहे सिंगल हो, मैं एक चीज़ मानता हूँ कि अभी हमने फ़ोन नंबर के बारे में बात करी थी, फ़ोन नंबर या सेवन नंबर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में आता है, ऐसे लोग इंडिया में नहीं टिकते या फिर अपने देश में नहीं टिकते, बाहर जाते हैं, सीधे ट्रैवलिंग करते हैं, व्लॉगर्स होते हैं। सेवन नंबर का एक प्रोफेशन होता है जिसका Destiny नंबर सेवन है या Destiny नंबर फोर है, ट्रैवलर बनते हैं या व्लॉग करते हैं, ठीक है। सेवन नंबर का ये सेंस है। सेवन नंबर वाले लोगों को थोड़ा सा इंसोमनिया, रात में नींद ना आना, इस तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है अगर मल्टीपल सेवन हो तो। डबल सेवन तब तब भी एक बार के लिए काम चल जाता है, ट्रिपल सेवन बहुत अच्छा नहीं हो।
ठीक है, मतलब सेवन की प्रॉपर्टीज अगेन हाइटेंड हो रही है जितने नंबर्स बढ़ रहे हैं। सेवन में अगर मेरे दशा में आ जाए या Antardasha में आ जाए तो
अगर सेवन नंबर दशा में आ जाता है तो सेवन नंबर वाले ट्रेवल करते हैं, कंफ्यूज रहते हैं उस पीरियड के समय पर, लाइफ के डिसीजंस में कोई ना कोई ऐसा सिनेरियो बनता रहता है उनकी लाइफ में, कंफ्यूजन बना रहता है। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सेवन नंबर नहीं है और सेवन आ जाए तो आप लाइफ में बहुत ग्रो करोगे। अब यहाँ पर हम एक छोटी सी बात कर लेते हैं, अगर सिक्स सेवन फाइव तीनों नंबर, मान लो आपके डेट ऑफ बर्थ सिक्स और फाइव है और दशा में सेवन आ गया, तो ये आपकी लाइफ को, कंफर्ट को बहुत तेज़ी से बढ़ाने वाला है। सिक्स सेवन फाइव कॉम्बिनेशन होता है लग्जरी का, साथ में आपके लाइफ स्टाइल का। आप गाड़ियों में घूमोगे इस उस समय, चाहे कुछ भी हो सकता है कि आप अपने दोस्त की गाड़ी में घूम रहे हो या फिर उस समय के लिए आप बड़े बड़ी जगह जा रहे हो, तो सेवन नंबर इसके लिए बहुत अच्छा है। सेवन नंबर कंफर्ट वाला ट्रेवल है, ठीक है। सेवन नंबर रिस्क टेकर नहीं है। सेवन नंबर वाला व्यक्ति आराम से चलता है, मज़े से चलता है।
ठीक है, एट की बात करें
एट की बात करते हैं तो एट नंबर शनि का नंबर, एट नंबर देता है स्टेबिलिटी। आप शनि को अगर आप देखोगे तो शनि सोलर सिस्टम में सबसे स्लो चलने वाले प्लेनेट है। हमारे सन का राउंड लगाने में तीस साल लगा देता है। तो शनि एक ऐसा प्लेनेट है जो स्टेबिलिटी देता है लाइफ में, चैलेंजेस देता है, वो बात अलग है। मैं दोनों को लेके चलता हूँ। शनि सिंपल वर्ड्स में चैलेंजेस बहुत देता है लाइफ में, हर्डल्स देता है, हार्डवर्क करना पड़ता है शनि वालों को और मेहनत करना पड़ता है।
इसके पीछे का लॉजिक ये है कि शनि वो प्लेनेट है जो लोग स्लो चलते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं या बीमार लोग होते हैं वो शनि से रूल किए जाते हैं।
ये लोग धीरे चलते हैं तो आप ऐसे समझ सकते हो, मैंने ऐसे ही लर्न किया या ऐसे तरीके समझा मैंने कि जो लोग धीरे चलते हैं, शनि दवाइयाँ हैं, जो मेडिसिन लेते हैं वो शनि है। एक शनि के पीछे एक पीछे का रहस्य ये भी लगता है, शनि वाले लोग भी पैसा कमाते हैं। जैसे फाइव नंबर मनी का है, ऐसा एट नंबर भी मनी का होता है। एट नंबर स्टेबिलिटी के साथ साथ पैसे भी बहुत देता है। उन लोगों को पैसा ही कमाना है लाइफ में, स्पेशली पैसे में प्रॉपर्टी बहुत कमाते हैं एट नंबर वाले लोग। शनि का नंबर है, Kundli में भी एट नंबर को प्रॉपर्टी के लिए देखा जाता है, लैंड के लिए देखा जाता है शनि को। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में मल्टीपल की बात करते हैं तो यहाँ पर भी सेम फोर नंबर की तरह है। अगर सिंगल एट आता है अच्छा नहीं है, डबल एट आ गया तो बहुत अच्छा है, मतलब इतना बिलियनर बनता है डबल एट वाला। मैंने बहुत लोगों को देखा है जिसके डेट ऑफ बर्थ में डबल एट आ गया। नरेंद्र मोदी जी का जब डबल एट स्टार्ट हुआ, उनके में सिंगल एट आता है, सत्रह सितंबर nineteen fifty date of birth है उनका, तो सत्रह का टोटल किया तो एट आ गया। एट उनका था तो स्टार्टिंग में बहुत हार्डवर्क था, आप सब जानते हैं। स्टार्टिंग में चाय का उनका कुछ शॉप था, थर्टी की एज के बाद बहुत ग्रो हुए। लेकिन दो हज़ार ग्यारह जब ये दो हज़ार चौदह के आसपास जब वो प्रधानमंत्री बने थे तब उनका डबल एट एक्टिवेट हुआ था। डबल एट जब आया, जब उनको प्रधानमंत्री की सीट मिली, तो डबल एट एक पावर देता है और एक अथॉरिटी देता है, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में आ गया तो। तो डबल एट बहुत अच्छा है। चार बार एट मैंने थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा नहीं देखा।
तीन बार एट थोड़ा हार्डवर्क चैलेंजेस देता है, single eight hard work challenges challenges वगैरह देता है, डबल एट अच्छा है।
मतलब हम क्या कह रहे हैं, आठ सिंगल बेकार है, डबल बहुत अच्छा है, ट्रिपल एवरेज है और फोर अगेन बेकार है।
अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और कहता हूँ कि जो एट नंबर आपके पास आ रहा है, अगर आपका Destiny एट है तब डबल एट बनता है, तो वो भी इतना अच्छा नहीं है, चैलेंजेस देता है।
अगर मान के चलते हैं यहाँ पर चार फैक्टर चल रहे हैं, एक चल रहा है Destiny, एक चल रहा है साइकिक नंबर, एक Antardasha, एक Mahadasha. तो ये चार चीज़ें चल रही है। अब ये चारों चीज़ें इकट्ठी एक्ट कर रही है, मतलब चीज़ों को हाइटेंड ही कर रही है।
देखो सबसे पहले हम बर्थ जो आपके पास डेट ऑफ बर्थ है उसकी बात कर रहे हैं, दशा Antardasha को हम बाद में जब देखते हैं कैलकुलेट करने के लिए वो अलग है, लेकिन जब हर साल का जो अलग अलग ग्रेड बन रहा है, चाहे ईयर का ग्रेड हमने हमने ग्रेड बनाना सिखाया आपको, दशा निकाला, Antardasha निकाली, वो आपका पर्सनल ईयर ग्रेड बन गया। वो पर्सनल ईयर ग्रेड आपका कैसा जाएगा ये साल, तो उसकी बेसिस पे हम चलेंगे। मान लो इस साल आप, आपके डेट ऑफ बर्थ में तो एट है, लेकिन पर्सनल ईयर में डबल एट बनता है तो आप ग्रो करोगे, ठीक है। आपके डेट में फाइव नंबर नहीं है, पर्सनल ईयर में फाइव आ गया तो आप ग्रो। तो हम पर्सनल ईयर के हिसाब से सीखेंगे। अगर हमने एक एक नंबर को पढ़ना समझ लिया, एक एक नंबर का डबल हो गया, ट्रिपल हो गया, उसके बारे में समझ लिया, तो पर्सनल ईयर को आप निकालना बड़े आराम से सीख जाओगे। मैं ये नहीं कह रहा कि 2024 कैसा जाएगा, मैं कहूँगा 2026 आप समझ जाओगे, 2027 में समझ जाओगे, 25 में समझ जाओगे, इवन पास्ट भी देखना सीख जाओगे इसको अगर आपने अच्छे से समझ लिया।
नौ नंबर की बात करके चले तो।
नौ नंबर की अगर हम बात करते हैं तो नौ नंबर वाले बहुत ज़्यादा करेजियस होते हैं, साहसी होते हैं, आर्गुमेंटेटिव होते हैं। और मैंने ज़्यादातर जिम में नाइन नंबर वाले लोगों को देखा है। नाइन नंबर वाले लोग हेल्थ कॉन्शियस बहुत ज़्यादा होते हैं। और नाइन नंबर के पीछे अब मैं थोड़ा मल्टीपल की अगर बात करता हूँ, इतना तो सभी लोग समझ चुके हैं, अभी तक काफ़ी सारे वीडियोस आ चुके हैं इस पर, ठीक है। मल्टीपल बात करें तो नाइन अगर डबल नाइन हो जाता है ना, तो वो थोड़ा सा इतना वो अच्छा नहीं होता, मतलब ऐसे व्यक्ति बहुत इंट्रोवर्ट हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं। अब मैं इसके पीछे का बताऊं, जब नरेंद्र मोदी जी का नाइन नंबर आया था तो उस समय Antardasha में जब नाइन आया था तो उस समय बिल्कुल शांत हो चुके थे, ठीक है। जब एट आया तब उनको ग्रो हुआ। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सिंगल नाइन है तो बहुत अच्छा है, नाइन की क्वालिटीज आपके पास बढ़ेंगी, और अथॉरिटी आपके पास बढ़ेगी, लीडरशिप क्वालिटीज बढ़ेंगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आर्गुमेंटेटिव आप होंगे, लोगों से अच्छे तरीके से सवाल पूछ पाएंगे, किसी से डरेंगे नहीं। अगर आपके सामने मोदी जी बैठे हैं तो आप उनके सामने कॉन्फिडेंटली बात करेंगे नाइन नंबर वाले लोग। अगर नाइन नंबर मल्टीपल हो जाता है, अब यहाँ पर भी हम वही बात करेंगे, अगर Destiny का जुड़ गया, साइकिक का जुड़ गया तो ठीक है। यहाँ पर ये खेल नहीं है कि अगर वन नंबर वाला खेल है, यहाँ पर अगर मल्टीपल नाइन हो गया तो खराब है, लेकिन उसमें अगर destiny और साइकिक का प्रभाव आ गया तो वो ठीक है, उसमें परेशानी नहीं।
हम्म। अंतर महा का भी है तो भी सही।
नहीं, Antardasha में एक अलग है। Antardasha में अगर आ गया नाइन नंबर और आपका destiny नंबर भी है तो वो थोड़ा सा ऐसे व्यक्ति मैंने ज़्यादातर शांत देखे, वो पीस देख ढूंढ ढूंढते उस समय पर शांति ढूंढते हैं नाइन नंबर जब दशा में आ जाता है तो। लेकिन अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में सिंगल नाइन है और आपके डेट ऑफ बर्थ में फाइव है, अगर दशा में नाइन आ गया तो वो करियर के लिए अच्छा नहीं होता, उन लोगों को बहुत सोच समझ के डिसीजंस लेने चाहिए।
तो अब मुझे नीचे कमेंट के अंदर पॉज मार के बताओ कि आपके अंदर क्या चल रहा है, आपका करंट दशा दिशा कैसे चल रही है और आपकी लाइफ कैसे चल रही है, क्योंकि हमने सारे कॉम्बिनेशंस की बात कर ली है। सबसे पहले आपने अपना चार्ट बनाया है, Antardasha और Mahadasha आपने कैलकुलेट करी है, उसको चार्ट पे प्लॉट किया है। अभी हमने कॉम्बिनेशंस की बात करी है, बेस्ड ऑन कॉम्बिनेशंस आपको पता लगा है आपका करंट ईयर कैसा चल रहा है या करंट फेज कैसा चल रहा है। अब क्या कुछ कॉम्बिनेशंस भी है, जैसे आपने कई कई कॉम्बिनेशंस के बीच में बात करी, तो अगर ऐसे कुछ कॉम्बिनेशंस आ रहे हो जो कि हमारी ऑडियंस समझ पाए, थोड़ा समझाओ।
कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन आपको बता देता हूँ कि आप अगर Numerology सीख रहे हो और ऐसे लर्न के लिए सीख रहे हो तो आपको दो मिनट में Kundli डेट ऑफ बर्थ देखते ही आप सामने वाले के बारे में बताओगे तो वो वाह ही कहेगा, वाह ये तुझे कैसे पता। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ में थ्री और वन आ गया तो थ्री और वन सिंगल है, आप ये भी समझ चुके हो, मैं मान के चलता
इसमें हम ग्रिड कंसिडर नहीं कर रहे, खाली डेट डेट ही कंसिडर कर रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ।
हाँ, नहीं ग्रेड बना लो चाहे डेट बना लो, एक ही बात है। हम यहाँ पर मान के चलते हैं ग्रेड में आपने साइकिक नंबर नोट कर रखा है, आपने ग्रेड अभी तक बना लिया, ठीक है, साइकिक नंबर है, destiny नंबर है, आपने ग्रेड बना लिया,
और Antardasha Mahadasha नहीं लिखी है हमने।
Antardasha Mahadasha नहीं लिखी है, अभी हम उसके बारे में थोड़ा सा बता रहे हैं, ठीक है, किसी के बारे में। तो आप देख रहे हो अगर आपके ग्रेड में थ्री और वन आ गया, ठीक है, तो थ्री वन वाले व्यक्ति को आप कह सकते हो कि ऐसा व्यक्ति एजुकेटेड होगा, लर्नेड होगा, सीखने मतलब मैंने ऐसे लोग को पोस्ट ग्रेजुएट करते देखा है, पीएचडी कर रहे होते हैं ऐसे व्यक्ति, लीडरशिप क्वालिटीज़ बहुत अच्छी होती हैं, कॉन्फिडेंस उनके पास बहुत ज़्यादा होता है।
अब ये थ्री और वन, जैसे अगर मेरा दशा दिशा का कॉम्बिनेशन की वजह से थ्री वन बन रहा है तो भी ये वाली चीज़ें हो जाएगी।
हाँ, यस, मैं देखो मान के चलता हूँ, मैं आपको और थोड़ा सा डिटेल बताता हूँ कि एक तो हो गया बर्थ चार्ट, ठीक है, एक हो गया आपका दशा का चार्ट, ठीक है। बर्थ चार्ट से आपको पता चलेगा कि आप कैसे हो और दशा के चार्ट से पता चलेगा कि उस साल के लिए आप कैसे।
समझ गया, ठीक है। अगला कॉम्बिनेशन बता रहे थे आप।
अगला कॉम्बिनेशन है कि अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में टू और सिक्स दोनों आते हैं, मैं मान के चल रहा हूँ आप समझ चुके हो कि एक एक नंबर की क्वालिटी कैसी है, ठीक है। अब मैं कॉम्बिनेशन की बात कर रहा हूँ, टू और सिक्स अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में अच्छा है आ गया तो ऐसे व्यक्ति बहुत हाईली इमोशनल होते हैं, फिल्ड विद इमोशंस, उनके पास इमोशनल इतने होंगे कि सामने वाले की केयर कर रहा है, सामने वाले के बारे में कुछ गलत नहीं सोच रहा, अच्छा सोच रहा है। अगर अब देखो यहाँ पर हम और डिटेल में चलते हैं, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में वन नाइन नहीं है तो, तो ऐसा व्यक्ति इतना इंट्रोवर्ट होगा, इतनी केयरिंग personality होगा, दूसरों की केयर ही करता जा रहा है, ठीक है। अब इसमें हम एडिशनल एक और जोड़ देते हैं, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में वन और नाइन आ गया, वन नाइन का कॉम्बिनेशन बताता है आपके पास एक ऐसी अथॉरिटी है, मैंने शायद इसमें पहले ही बताया था, दोबारा बताता हूँ। वन नाइन वाले लोग मैंने ज़्यादातर मैनेजर देखे हैं, सीईओ देखे हैं, फाउंडर देखे हैं, और इसमें भी हम एडिशन तीन तीन का कॉम्बिनेशन भी देखेंगे, फाइव भी आ गया तो क्या होगा, ठीक है। वन नाइन फाइव बहुत अमेजिंग कॉम्बिनेशन है, ठीक है। अब वन नाइन अगर आ गया तो अपने काम को डेलीगेट करना बहुत अच्छे से आता है उन्हें। वन नाइन वाले जल्दी से हार नहीं मानते। वन नाइन वाले लोग एम्बिशियस होते हैं, जो पचास साल की उम्र में चाहिए वो आज ही चाहिए वन नाइन वाले को। वन नाइन वाले क्योंकि क्या है, सन और मंगल का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। सन और मार्स अथॉरिटी दिलाता है, कुछ बड़ा अचीव करते हैं वन नाइन वाले। वन नाइन में बस एक कमी होती है, बहुत गुस्से वाले होते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है उनको वन नाइन में, इरिटेशन होने, होने लगती है, ठीक है, क्योंकि उनको कोई दबा नहीं सकता, दबाना नहीं चाहता, और साथ में ये लोग किसी के अंडर में रहकर काम नहीं कर सकते वन नाइन वाले, ठीक है। उनके पास थोड़ा ईगो भी होता है अपना पर्सनल, है ना। अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा इसमें और देखते हैं, आपने ग्रेड में देखा, अगर आपके ग्रेड में वन नाइन है और टू सिक्स भी है तो आप इमोशनल भी होंगे और डोमिनेटिंग भी होंगे। अगर वन नाइन नहीं है, टू सिक्स है, तो आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे। अब यहाँ पर हम और डिटेल में चलते हैं। आप अभी हम दो दो के कॉम्बिनेशन समझ रहे थे। आपकी date of date of birth में मान लो एट और फोर है, सिंगल एट फोर है, तो ऐसा व्यक्ति हवा में बातें करता है, बड़ी बड़ी फेंकता है, ठीक है, बहुत बड़ी बड़ी बातें कर लेता है एट फोर वाला। अगर उसकी डेट ऑफ बर्थ में फाइव या नाइन भी है तो अपनी बड़ी बात को वो प्रूफ भी कर देता है। अगर फाइव नहीं है, नाइन नहीं है, तो उसकी बातों में जल्दी से ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। एट फोर वाले लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं। अब यहाँ पर कॉम्बिनेशन पे हम और डिटेल में चलते हैं। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में वन नाइन फाइव तीनों आ गया, वन नाइन फाइव तीनों आ गया, तो ऐसे व्यक्ति लाइफ में बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं, पैसा कमाते हैं और मनी माइंडेड होते हैं। वन क्या है, वन इज़ अ मैनेजमेंट, ठीक है, पावर, ठीक है, और नाइन नंबर है मैनेजमेंट और फाइव नंबर है मनी। तो ऐसे लोग पावर से पैसा कमाते हैं और अपने पैसों को मैनेजमेंट करना जानते हैं। और एक कॉम्बिनेशन और बताता हूँ, नाइन और फाइव। नाइन और फाइव क्या है, नाइन है मंगल, फाइव है बुध। तो ये मंगल और बुध का कॉम्बिनेशन बना, बहुत अमेजिंग नंबर है। Kundli में भी इसको देखते हैं, जब Kundli में अगर Kundli की हम बात नहीं कर रहे फिर भी थोड़ा सा बता देते हैं कि अगर मंगल और बुध एक साथ बैठते हैं तो बहुत इंटेलिजेंट होता है, ठीक है। हम यहाँ पर Numerology पे चलते हैं। नाइन फाइव अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में आ गया तो आप बहुत इंटेलिजेंट होंगे। हमने एक और बात करते हैं, अगर नाइन डबल फाइव हो गया, नाइन ट्रिपल फाइव हो गया तो हाईली इंटेलिजेंट। आप अभी आप ग्रेड बनाना सीख गए हो, आप अभी जाके देखो विजय माल्या का डेट ऑफ बर्थ लगाओ, पूरा ग्रेड बनाओ, आपको समझ में आ जाएगा। या फिर जिन लोगों ने फ्रॉड किए हैं तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। मिलियनर बिलियनर का उठा के देखो, जो लोग अच्छे से पैसे को मैनेज कर रहे हैं उनको बना के देखो, वन नाइन फाइव उनके में आता है।
मतलब फ्रॉड ही है वन नाइन फाइव होते हैं।
नहीं नहीं नहीं, अगर फाइव मल्टीपल हो गया तो नॉर्मली वन नाइन फाइव अच्छा है, पैसों को मैनेज करना जानते हैं अच्छे से और बिलियनर बनते हैं, बहुत पैसा कमाते हैं वन नाइन फाइव।
ठीक है। अब एक कॉम्बिनेशन है फाइव और फोर। फाइव और फोर वाले रिस्क टेकर होते हैं, फाइव और फोर जिसके डेट ऑफ बर्थ में आ जाता है। और फाइव फोर वाले ज़्यादातर मैंने देखा है लिटिगेशन में फंस जाते हैं, कोर्ट केस में फंस जाते हैं। और फाइव फोर फोर वाले लोग कंफ्यूज बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि फोर नंबर राहु का है, पाँच नंबर बुध का है। ऐसे लोग ज़्यादातर कंफ्यूज देखे हैं मैंने। पैसा ये भी कमा लेते हैं लेकिन कन्फ्यूज़न में बहुत ज़्यादा उनका लाइफ रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो दशा में नाइन आ गया तो वो साल आपका बढ़िया रहेगा, या नाइन नंबर दशा में तो नौ साल के लिए रहेगा तो वो आपके लिए बढ़िया रहेगा। एक कॉम्बिनेशन और है, अगर नाइन फाइव फोर तीनों आ गया तो ये जैक फॉर ऑल, हर चीज़ में माहिर होते हैं, ऑलराउंडर होते हैं, कुछ भी कर सकते हैं और कुछ बड़ा करते हैं। बहुत सारे ऐसे कॉम्बिनेशन हैं हम लगा, जैसे सिक्स और सेवन, ठीक है। सिक्स और सेवन वाले लोग ज़्यादातर मैंने देखे हैं प्ले बॉय टाइप के होते हैं, मतलब उनके पास लड़कियां भाग के आती हैं और फीमेल फीमेल है तो लड़के भाग के आएंगे। सिक्स सेवन सिक्स सेवन जिसके डेट ऑफ बर्थ में होता है। अगर सेवन फाइव है, क्योंकि सेवन इसकी डिटेल में हम और समझते हैं, सेवन नंबर लक का है और फाइव मनी का है, सिक्स लग्जरी का है। सिक्स सेवन होगा तो लकी फॉर लग्जरी, सिक्स फाइव है तो लकी फॉर मनी।
और टू और सेवन है तो लकी फॉर इमोशन।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, उसको वो अलग है। टू टू और सेवन वाला व्यक्ति इमोशनल बहुत होगा। ये कोई कॉम्बिनेशन अलग, क्योंकि चंद्रमा का नंबर है और सेवन नंबर केतु का है। ऐसे लोग बहुत स्पिरिचुअल देखे हैं मैंने, टू सेवन वाले बहुत स्पिरिचुअल होते हैं, मनी के लिए अच्छे हैं, लेकिन ऐसे लोग थोड़े से अकेले रहना पसंद करेंगे। टू सेवन वाले लोग साथ में नहीं पसंद करते, आइसोलेट रहना पसंद करते हैं टू सेवन। अभी देखो जब आप Numerology सीख जाओगे तो आपको कॉम्बिनेशन बनाने में सीख जाएंगे। अभी टू सेवन बोला तो मैंने अभी कॉम्बिनेशन बनाया ये वाला, तो ये कॉम्बिनेशन बनाने में सीख जाते हो आप कैसे कैसे कॉम्बिनेशन बनेंगे।
हम्म अच्छा।
एक दो कॉम्बिनेशन और बताता हूँ, जैसे कि सिक्स सेवन फाइव आप अभी बना के देखो, शाहरुख खान, सलमान खान या योगी आदित्यनाथ, इन सभी की डेट ऑफ बर्थ में, या राहुल गांधी, सबकी date of birth six seven five आता है। अभी आपने अगर डिटेल में हमारा वीडियो सुना है तो आप ये भी देख सकते हो कि सिक्स खराब है, सेवन खराब है, फाइव खराब है। कौन व्यक्ति डबल सिक्स वाले थोड़े से अय्याश भी होते हैं, पैसा खर्च करना, उड़ाना बहुत पसंद करते हैं, है ना। आप देख सकते हो जाकर। लेकिन सिक्स सेवन फाइव की कॉम्बिनेशन है, कंफर्ट लेवल को बढ़ाता है। और अगर आपके पास कंफर्ट लेवल नहीं है, सिक्स सेवन फाइव है, तो डेफिनेटली आपके लेवल बढ़ेगा। जितने भी डेट ऑफ बर्थ उठा के देख लो, सिक्स सेवन फाइव वाले लोग का कंफर्ट बढ़ा है, इंक्रीज हुआ है। अब देखो एक कॉम्बिनेशन और है one seven eight. One seven eight वालों का इंट्यूशन बहुत हाई होता है, ठीक है। ऐसे लोग अपने मन में या तुक्केबाजी बहुत अच्छी कर, तरीके से करते हैं। बचपन में देखे होंगे पेपर में क्या नंबर आएगा, क्या क्वेश्चन आएगा, तो वन सेवन फाइव जिसके पास है वो बता सकता है और उसकी बात सच निकलती है। अब और भी कॉम्बिनेशन है, एक कॉम्बिनेशन है वन सेवन, ठीक है। वन सेवन अगर डेट ऑफ बर्थ में आ गया तो ये लोग सेवन नंबर लक का है, तो वन सेवन वाले लक लकी लोगों में भी स्पेशल लकी है, ठीक है। वन सेवन वाले लोगों की बात काम जल्दी होते हैं, जल्दी निकलते हैं। अब एक कॉम्बिनेशन और है थ्री सिक्स टू।
या थ्री सिक्स या थ्री सिक्स हो या थ्री सिक्स टू टू हो, ऐसे लोगों को शादी नहीं करनी, ठीक है। ये कुंवारे रहना चाहते हैं और अकेले रहना पसंद करते हैं, अपने तरीके से काम करना पसंद करते हैं, ये किसी के साथ नहीं रहना चाहते।
अब ये जो राजयोग होता है ये क्या होता है?
राजयोग में भी अगेन मैं आपको इसके पीछे का एक एसेंस बता देता हूँ, क्योंकि मैंने कभी जब भी न्यूमरेटली बता रहा हूँ, मैंने Numerology जितना सीखा है मैंने कभी रटा नहीं है, मैंने एसेंस को ढूंढा है। जब 200 Kundli को लगाता हूँ, 200 चार्ट्स को लगाता हूँ, वहाँ पर एक कॉम्बिनेशन निकलता है, एक कॉमन पॉइंट निकलता है, ठीक है। तो राजयोग का मतलब ये है कि अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में five number one number single one, ध्यान से समझना, सिंगल वन, फाइव या डबल फाइव या सिंगल सिक्स या डबल एट अगर आता है, अब ये चार बातें बोली, चारों में से दो अगर आ गए, या वन है डबल फाइव है, या वन सिक्स है, या डबल फाइव डबल एट है, या सिक्स फाइव है, तो आपके पास राजयोग है, बहुत पैसा कमाने वाला है। आप उठा के देख लो, जितने भी बिलियनर मिलियनर हैं, मैं ठोक के कह रहा हूँ इस बात को, जितने भी बिलियनर मिलियनर हैं, इन सभी के डेट ऑफ बर्थ में one double five double eight six आया है। राजयोग में अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा नाइन वन नाइन फाइव ये राजयोग है, ठीक है। फाइव नंबर में फाइव और एट राजयोग है। सिंपल राजयोग मैंने आपको एक छोटा सा एसेंस बता दिया कि राजयोग कैसे देखें। तो राजयोग देखने का तरीका ये है कि अब मैं और इसमें बताऊं तो फाइव नंबर बुद्धि का है, वन नंबर पावर का है, सिक्स नंबर कुबेर का है, ठीक है, एट नंबर प्रॉपर्टी का है। ये चारों अगर नंबर में आ गए तो आप क्यों पैसे, कैसे पैसा नहीं कमा सकते, बिल्कुल कमाएंगे। आप पास्ट के डेट ऑफ बर्थ उठा के देख लो जिन लोगों ने कमाया है।
मान के चलते हैं मेरे को पाँच नंबर की ज़रूरत है या मेरे को मेरे ग्रेड में पाँच नहीं आता है और मैं चाहता हूँ वो स्पेसिफिक चीज़ें अपनी लाइफ में हासिल करना जो पाँच के साथ आती है, तो वो नंबर कैसे ला सकता हूँ अपने?
अब ये तो बहुत अच्छी बात आपने बोली, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि पाँच नंबर मिसिंग है या एट नंबर, कोई भी नंबर मिसिंग है, इस तरीके का आप इस तरीके का क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो यहाँ पर रेमेडी क्या होती है कि सबसे पहला तो हम अपनी आदतों को चेंज करें। हम जो रेमेडी की बात करते हैं, सबसे पहले हैबिट, हैबिट आपकी Destiny बनाती है, ठीक है। रेमेडीज में पाँच नंबर मान लो आपके पास पाँच नंबर है, मेरे पास नहीं है, तो मैं इनके साथ कुछ ना कुछ पार्टनरशिप कर लूँगा, इनके साथ काम कर लूँगा। आप ऐसे और बहुत प्रैक्टिकली समझो, जो लोग बिजनेस करते हैं वो पाँच नंबर वाले हैं, ठीक है। जो लोग जॉब कर रहे हैं वो पाँच नंबर वालों के साथ कनेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। जो जॉब कर रहा है, जो व्यक्ति ओनर है बिजनेस का या जिसके अंदर लाखों लोग जॉब कर रहे हैं, वो सब लोग पाँच से ही तो कनेक्ट हो रहे हैं। वो जो उसके हंड्रेड परसेंट जो काम कर रहा है उसके पास पाँच नंबर या एट नंबर या वन या सिक्स है, तो उससे कनेक्शन में आ जाओ, ठीक है। ये रेमेडी है, लेकिन ये रेमेडी है, पाँच नंबर होता है बुध ग्रह का, तो ग्रीन कलर को अपनी लाइफ में लेके आओ। और बुध का नंबर है, बुध होता है हमारा घर का नॉर्थ डायरेक्शन, तो नॉर्थ डायरेक्शन को ठीक करो। नॉर्थ डायरेक्शन में कभी भी रेड कलर ना हो, नॉर्थ डायरेक्शन में हमेशा ब्लू कलर हो। नॉर्थ डायरेक्शन होती है वाटर की, ब्लू ब्लू कलर हो या ब्लैक कलर हो, ठीक है, तो पाँच नंबर ठीक रहेगा। बाय डिफ़ॉल्ट देखो Vastu का एक अलग खेल है। Vastu में सिंपल ये रहता है कि अगर आपकी Kundli अच्छी है तो Vastu भी अच्छा है, अगर Kundli ख़राब है तो कहीं ना कहीं Vastu भी ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव नंबर वालों को फॉलो करना शुरू करो, फाइव नंबर वालों के साथ बैठो,
उनका चैनल सब्सक्राइब कर लो पाँच है मेरा, ठीक है।
<laughs> पाँच नंबर वालों का अपने आप वो एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। पाँच नंबर के कुछ मंत्र चैंटिंग भी होते हैं, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में बता देंगे। पाँच नंबर का बुध का नंबर है, तो आप उसको चैंट करना शुरू करें, आपके पास पाँच नंबर बुध का एसेंस आने लगेगा। बुध, मैं नहीं कह रहा पाँच नंबर वाले मनी है, मैं कह रहा हूँ बुद्धि बहुत तेज होती है, बुद्धि से बहुत पैसा कमा ले।
और कोई नंबर ना हो तो?
अब देखो जैसे कि एट नंबर नहीं है, ठीक है, तो अगेन सेम रेमेडी, ठीक है। एट नंबर है शनि का, ठीक है, तो शनि की आपको रेमेडी करनी है। जितने भी लोग शनि के द्वारा रूल किए जाते हैं, शनि क्या है, शनि एक वो प्लेनेट है जो लोग बहुत स्लो चलते हैं, बहुत धीरे चलते हैं, जो लोग थोड़े बीमार रहते हैं, लाइफ में स्ट्रगल रहते हैं, वो सब लोग शनि के द्वारा रूल किए जाते हैं। अगर आप उनकी हेल्प कर दो तो आपके पास डबल एट आ जाएगा ऑटोमेटिक। अब देखो यहाँ पर और प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊँ तो आपका नाम, आपका वो नाम भी मैटर करता है कि आपका नाम का टोटल अगर, क्योंकि हम शेल्डियन या क्यूरो के हिसाब से देखते हैं, नाम का टोटल अगर फाइव आता है, एट आता है, तो वो भी थोड़ा सा उसको प्रमोट कर देता है आपके डेट ऑफ बर्थ को।
जैसे हमारा साहिल, मेरा sahilkhanna भी फाइव पे आता है और the Sahil Khanna talk show भी फाइव पे आता है।
अच्छा,
इस बाद में पता लगा मुझे।
<laughs> तो आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है?
Twenty third May nineteen
ट्वेंटी थर्ड मई। तो देखो पाँच नंबर आपके पास आ गया, ठीक है। टू भी आपके पास, थ्री भी है, थ्री नॉलेज का नंबर है, नाइनटीन नाइन्टी वन है, वन भी आपके पास सिंगल है, और पूरे डेट ऑफ बर्थ का टोटल करते हैं तो क्या आता है?
nineteen ninety one नहीं आता है शायद।
थ्री आता है, डबल थ्री है मतलब आपके पास ट्वेंटी थ्री आपका डेट ऑफ बर्थ थर्ड, और, और ट्वेंटी थर्ड को भी टोटल करेंगे तो फाइव आता है, और मई का भी फाइव है, दो बार फाइव है आपके पास, ठीक है।
ट्वेंटी थर्ड, हाँ ट्वेंटी थ्री।
तो आप मनी माइंडेड हैं, ठीक है, आपके पास नॉलेज भी है, और डबल थ्री है तो डबल थ्री वाले लोग अपने आप को अच्छे तरीके से दिखा भी देते हैं, दिखा सकते हैं, ठीक है। आपके पास नाइन भी है, नाइन नंबर हिम्मत बहुत हो, करेज बहुत होता है नाइन, नाइन नंबर वालों के पास, एम्बिशन बहुत होता है। अब देखो ग्रेड बनाना सीख लिया तो आप ये सब सीख लिया तो आप किसी का भी बता सकते हो, ये सब चीज़ें बहुत सिंपल है। तो अभी हम बात कर रहे थे मिसिंग नंबर पर, तो मिसिंग नंबर अगर एट नहीं है तो ये तो एक थोड़ा सा लक है आपके साथ कि आपके पास हार्डवर्क कम है। लेकिन जब जब एट नंबर नहीं होता तो ऐसे लोग हार्डवर्क से बचते भी हैं, मेहनत से बचते भी हैं, थोड़े से काम करने का मन नहीं करता एट नंबर जिसके पास नहीं है। मेरा खुद का जब एट नंबर एक्टिवेट हुआ था तो मैं बहुत हार्ड वर्किंग, बहुत मेहनत करता था उस समय पर। एट नंबर के साथ एक अलग खेल है कि एट नंबर नहीं है, एट नंबर वालों के साथ बैठो। देखो कहते हैं ना संगत का असर पड़ता है, ठीक है, तो संगत का यही असर पड़ता है कि आप उससे क्या सीख रहे हो, उससे क्या सीख रहे हो। मैं एक ऐसे व्यक्ति के साथ कुछ समय के लिए रहा था कि बहुत खर्चा करता था वो, बहुत ज़्यादा खर्चा, तो उसके साथ रह के मैं खर्चा करना सीख गया।
लेकिन जब मैं वन नंबर नाइन वाले लोगों के साथ आया तो मेरे पास वो वाली क्वालिटी आने लगी, उनके साथ रहकर एक कॉन्फिडेंस आता है। मैं अगर अंडर कॉन्फिडेंट हूँ, ऐसे व्यक्ति के साथ जा रहा हूँ जो कॉन्फिडेंट है, तो मेरे अंदर भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। कुछ हल्का हल्का प्रभाव उनका पड़ता रहता है, लेकिन बाई बर्थ में कैसा हूँ वो उसको बदल नहीं सकते, चेंज नहीं हो पाता। मेरे को तैरना नहीं आता, मैं पानी में डूब रहा हूँ तो उसको पकड़ लो जिसको तैरना आता है, तो आप आप वो खींच के ले जाएगा आप। और जो आपके पास क्वालिटी है, क्योंकि आप पानी के अंदर देख पा रहे हो तो तैरने वाला वो नहीं देख पा रहा, दोनों की क्वालिटी मिक्स करके आप कुछ बड़ा कर सकते हो।
तो वन फाइव एट नाइन चाहिए, फाइव समझ में आ गया, एट समझ में आ गया, वन और नाइन की बात करके चले तो नहीं है तो एक तो स्ट्रेटजी ये है कि उन लोगों के साथ रहो जिनके पास वन है या फिर नाइन।
हाँ, ये एक तो एक तो ये स्ट्रेटेजी सिंपल।
हाँ, दूसरा
दूसरी स्ट्रेटेजी हो गई एक एक नंबर की कुछ, जैसे एक चीज़ बता देता हूँ, फाइव नंबर बुध का है तो बुक्स बुक्स जितनी होती हैं, जितनी किताब कॉपियाँ हैं, उन लोगों को अपने साथ लेके चलो, ठीक है। एक छोटा सा एक चीज़ बता देता हूँ उसके लिए कि जो लोग आप ये साइकोलॉजी से पहचान सकते हो, जो व्यक्ति के आसपास लाइब्रेरी है, बुक्स है, अपने साथ बुक लेके चलता है, बुक पढ़ता रहता है, उसका कहीं ना कहीं बुध बहुत स्ट्रांग है, पाँच नंबर उसके पास कहीं ना कहीं होगा। कहने का मतलब ये नाइन नंबर क्या है, नाइन नंबर मंगल का नंबर है, हनुमान जी का नंबर है, ठीक है। हनुमान जी की पूजा करें या फिर रेड कलर का थ्रेड बांध बांध के रखें, आप हमेशा रेड कलर का कुछ ना कुछ साथ रखें तो नाइन नंबर आपके पास ऑटोमेटिक आएगा। नाइन नाइन नंबर यानी रेड कलर के कपड़े, तो उन लोगों को पहनना शुरू करें। और आपका Destiny एट है तो ये चीज़ नहीं करना, नाइन नंबर को ऐसे नहीं करना। नाइन नंबर मंगल का है तो मंगल की डायरेक्शन होती है हमारी साउथ डायरेक्शन, तो साउथ उस के वे में हम करेंगे, साउथ डायरेक्शन को ठीक कर रहे हैं उसको, तो नाइन नंबर इस तरीके से एक्टिवेट।
साउथ डायरेक्शन को करेंगे मतलब समझ में नहीं आया,
हाँ, तो साउथ डायरेक्शन होती है हमारी फायर की डायरेक्शन, ठीक है। तो फायर एलिमेंट को आप ठीक रखें,
मतलब Vastu वाला लॉजिक आ गया।
ठीक है। यहाँ पर हम ये कर सकते हैं कि साउथ डायरेक्शन में आप रेड कलर का कुछ रख दो, है ना, रेड कलर का वॉलपेपर लगा दो या कलर रख दो वहाँ पर कुछ, है ना। फायर का एलिमेंट है तो वहाँ पर फायर देखा जाता है कॉपर से, तो कॉपर का कोई भी एलिमेंट आप वहाँ पर रख दो, आपके पास नाइन नंबर एक्टिवेट होगा, हिम्मत आपके पास आएगी। क्योंकि सिंपल देखो पंच तत्व का लॉजिक है। अब पंच तत्व में हम बात करें तो सन, मंगल और केतु, ये फायर एलिमेंट है। आप किसी की डेट ऑफ बर्थ पर देखते ही बता सकते हो, जिसके पास वन और नाइन और सेवन नहीं है तो उसके पास फायर नहीं है, वो कुछ हर चीज़ में थोड़ा डिले करेगा और एनर्जी उसके पास की कमी है, थोड़ा इमोशनल है। ये फायर एलिमेंट को बैलेंस करना है, फायर एलिमेंट को ठीक करना है। रेमेडी की अगर हम बात करते हैं तो देखो थोड़ा एस्ट्रोलॉजिकल भी रेमेडीज निकल के आती हैं। आपका जो भी राशि है Kundli की से फाइव नाइन और वन राशि बहुत पॉजिटिव है आपके लिए। रेमेडी में आप अपने डेट ऑफ बर्थ को देखकर जो नंबर नहीं है, एक तो हमने बात कर लिया साथ रह लो, ठीक है। दूसरा हैबिट्स को चेंज कर लो। नाइन नंबर अगर आपका ख़राब है, मैं मान के चलता हूँ नाइन नंबर ख़राब है या है ही नहीं, मेरा हाथ ख़राब है या है ही नहीं, दोनों ही ख़राब है, ठीक है, तो उन चीज़ों को लेके आओ लाइफ में। तो नाइन नंबर की हो गया कि आपकी मसल्स, मंगल है, हनुमान जी का आप देखते हो मसल्स है उनके पास, बॉडी है, शोल्डर वोल्डर सब बने हुए हैं उनके। तो एक एक जो हर भगवान की जो इतनी तस्वीर है ना, वो एक बहुत बड़ा मैसेज दे रही होती है हमें कि लक्ष्मी जी क्या बता रही हैं, लक्ष्मी जी बता रही हैं, लक्ष्मी जी का नंबर है सिक्स, सिक्स, अब सिक्स की भी बात कर लेते हैं, सिक्स अगर नहीं है तो लक्ष्मी जी को फॉलो करना शुरू कर दो, लक्ष्मी जी की बुक्स पढ़ लो या लक्ष्मी जी का फोटो लगाओ। वो क्या कर रही है, उनके पास खेरीस गिर रहा है। बहुत लोग समझते हैं लक्ष्मी जी आएंगी तो खेरीस मेरे पास आएगी या कुछ पैसा आएगा, वो कहना चाह रही है आप डोनेट करना शुरू करो, वो उतनी ज़्यादा आपके पास आएगा। उन same same as it is उनको फॉलो करना शुरू करो जो फोटो में दिखा रहा है। मंगल नहीं है, <clears throat> मंगल के पीछे हनुमान जी के पीछे एक हनुमान चालीसा में दोहा आता है कि भूत पिशाच निकट नहीं आवे, ठीक है, जब महावीर जब नाम सुनावे, ठीक है। तो भूत पिशाच कौन है? नेगेटिविटी या कोई भी ऐसे लोग। अब महावीर जब नाम सुन, महावीर जैसे बन जाओ तो आपके पास भूत पिशाच आएगा ही नहीं, नेगेटिविटी आएगी नहीं, कोई कह ही नहीं सकता कुछ भी, ठीक है।
तो मतलब जिम में जाओ, एक्सरसाइज।
जिम जाओ, नाइन नंबर आपके पास एक्टिवेट हो जाएगा। और जिम वगैरह जाओगे नाइन नंबर एक्टिवेट होगा तो आपके पास वो चीज़ें आपके पास आएंगी मैनेजमेंट का। आप इसका एक अपने आप ही एग्जाम्पल, आप अपने आप ही आपको ऐसे प्रभाव देखने को मिलेंगे नाइन नंबर के। और सिक्स नंबर नहीं है तो लक्ष्मी जी की पूजा करो, लक्ष्मी जी को अपनी लाइफ में लेके आओ, क्योंकि जो चीज़ मैं मानता हूँ, जो चीज़ आपके पास नहीं है और जो चीज़ है, कहीं ना कहीं आप वो चीज़ करके आए हो। एक जैसे कि कोई व्यक्ति सिंगर है, ठीक है, तो वो पास्ट लाइफ में कहीं ना कहीं वो बहुत अच्छी तरीके से गले को साफ करके आया है, कुछ रियाज करके आया है। हम कर तो कुछ भी सकते हैं, लेकिन जो डेट ऑफ बर्थ में है, जो स्ट्रेंथ है वो वीकनेस है। वीकनेस पर काम करोगे तो वो लंबे समय तक चलेगा, कर तो वो भी सकता है, ठीक है, लेकिन जो स्ट्रेंथ है उसको करो, फोकस करो। अब सिक्स नंबर नहीं है तो सिक्स नंबर की रेमेडी ये हो गई, लक्ष्मी जी की पूजा करो। सिक्स नंबर हमारा स्टोन पहन सकते हैं कुछ, क्योंकि सिक्स नंबर ज्वेलरी का है, तो आप अपने पास कुछ ज्वेलरी पहन सकते हो, गोल्ड पहन सकते हो या फिर कुछ सिल्वर पहन सकते हो, तो सिक्स नंबर एक्टिवेट हो जाएगा आपके पास धीरे धीरे।
सेवन नहीं है, लकी है क्योंकि वो तो सबको चाहिए वो तो।
हाँ। <laughs> अब देखो सेवन नंबर, मैंने बहुत लोगों से सुना है कि सेवन नंबर का जो इफेक्ट है वो आता नहीं है, ठीक है, या सेवन नंबर एक्टिवेट नहीं होता। बट मैं क्या मानता हूँ, सेवन नंबर क्या है, केतु का नंबर है, ठीक है, जिसका सिर नहीं है। मान लो जिसका सिर नहीं है वो जिंदा रहे, कैसा रहेगा, ठीक है, अब जिंदा रहेगा तो केतु को Spirtuality से इसलिए जोड़ा जाता है क्योंकि वो उसका सिर नहीं है, सिर्फ अंदर का पार्ट है, तो अंदर अपने आप को, अपने आप को सुनता है, अपने आप को पहचानता है। अगर आप मेडिटेशन करके इस डीप में, ऐसे डीप में जा सकते हो कि केतु जैसी जो डायरेक्शन है कि आप बाहर की दुनिया को देख ही नहीं रहे, सुन ही नहीं रहे, तो वो केतु आपका seven number, seven number six sense भी है, आपके अंदर का सेंस, आपका विजडम कैसा है, आप अंदर से कैसे हो, आपका जो अंदर का इनर जो कह रहा है ना, जैसे इंट्यूशन के लिए कहा जाता है कि एम एस धोनी, उनका इंट्यूशन बहुत तेज है, जो भी काम करते हैं, तो उनके पास डेट ऑफ बर्थ में सेवन नंबर है। जिसके डेट ऑफ बर्थ में सेवन नंबर होता है उनका इंट्यूशन, उनका सिक्स सेंस बहुत हाई होता है। कहने का मतलब ये है कि सेवन नंबर अगर नहीं है आपके पास तो आप मेडिटेशन करना शुरू करो, और मेडिटेशन इस लेवल का करो कि आप बाहर की आवाज़ को सुन ही नहीं रहे।
मेडिटेशन करो।
आपने चाहे कैसे भी करो, कान मेडिटेशन में भी लोग ईयरफोन लगा के भजन लगा देते हैं, मेडिटेशन सॉन्ग लगा, वो भी मेडिटेशन नहीं है, आपका ध्यान तो उधर है। आप इस तरीके से मेडिटेशन करो, कान में रुई लगाओ या कुछ बड लगाओ कि आप बाहर की आवाज़ सुन ही नहीं पा रहे हो, तो आपका अब ये देखो एक दिन करके नहीं होगा, चालीस पैंतालीस तीन चार महीने आप करोगे तो सेवन नंबर का एसेंस आपके पास आ जाएगा, आपके पास लक फैक्टर, विजडम सब कुछ आ जाएगा।
अब एट मुझे नहीं चाहिए तो
<laughs> अब देखो एट नहीं चाहिए, इसकी रेमेडी थोड़ी सी मुश्किल है। एट नंबर का हार्डवर्क बहुत देता है, मेहनत बहुत देता है। एट नंबर अगर नहीं है, नहीं चाहिए तो एट नंबर का डोनेशन करना शुरू करो, अपने पास से दूर से हटाओ। एक ब्लैक नंबर है, एट नंबर शनि का है, ब्लैक कलर है, ब्लू कलर है, ब्लैक ब्लू से दूर रहो तो एट नंबर का प्रभाव दूर रहेगा। जितने भी शनि वाले लोग हैं उनको, उनकी हेल्प करो, उनके साथ रहो मत, एट नंबर वालों के साथ रहो मत। एट नंबर की रेमेडी करनी है, जैसे कि शनि के लिए हम देखते हैं सरसों का तेल, सरसों का तेल डोनेट करो। जो लोग बीमार हैं उनको आप दवाइयाँ डोनेट कर सकते हो। दवाइयाँ भी शनि है, तो दवाइयों को अपने रूम में, बेडरूम में ना रखें, कहीं बाहर रखो, सोफे पे, ड्राइंग रूम में रखो, अपने रूम में मत रखो। अपने बेड से, लोग बेड पे रख देते हैं दवाइयाँ, वहाँ पे नहीं रखनी। शनि कहीं ना कहीं सिक्स, अगर Astrology की बात करूँ तो Astrology में सिक्स से ट्वेल्व को हम शनि को से देखते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एट्थ हाउस आपका एक्टिवेट हो रहा है। तो मैं सिंपल कहता हूँ, शनि अगर नहीं चाहिए आपको, शनि अगर है भी तो उसको पॉजिटिव में बदल दो, ठीक है। एक बहुत बड़ी एक और बात कहता हूँ आपसे, इसकी, इसका भी आंसर दूंगा कि फोर नंबर अगर होता है डेट ऑफ बर्थ में तो वो खर्चे कराता है। अगर आपका खर्चे का टाइम चल रहा है, आप बहुत पैसा खर्च दिख रहा है आपको, तो उस समय के लिए कहीं ट्रैवल करे आओ, घूमे आओ, ठीक है। तो उस समय के लिए आपका वो फोर नंबर डीएक्टिवेट हो जाएगा, या फिर हमें यहाँ पर डाइवर्ट करना है हर चीज़ को। कोई अगर हम गाड़ी चला रहे हैं, सामने गड्ढा आ रहा है, तो हमें डाइवर्ट करना है उस चीज़ को। उस जगह पे बहुत सारी चीज़ें हैं उस समय के लिए। या फिर ट्रैफिक लग रहा है तो उस समय पे हम क्या कर रहे हैं, रुके हुए हैं, हम सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। तो फोर नंबर है या एट नंबर है तो उस समय के लिए हमें डाइवर्ट करना है। फोन एट नंबर ज़मीन के चीज अंदर की चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपको भगवत गीता पढ़ना शुरू करो उस समय पर, या फिर कोई ऐसी चीज़ें पढ़ना शुरू करो, स्पिरिचुअल चीज़ें, ऑकल्ट को पढ़ना शुरू करो, तो एट नंबर का जो क्वालिटी है वो आपके पास नहीं आएगा।
अब अगर थ्री की बात करके चलूँ तो मैं अपने हिसाब से बताता हूँ, मेरे को जो समझ में आ रहा है, बुक्स पढ़ो थ्री के लिए, ऐसे ही है।
हाँ देखो थ्री और फाइव दोनों ही एजुकेशन के नंबर है।
फिर थ्री एजुकेशन का नंबर था,
थ्री हो गया धार्मिक पुस्तक, फाइव हो गया जो हमारा नॉर्मली
एंटरप्रेन्योरशिप, बिजनेस, बिजनेस
वगैरह के बारे में पढ़ रहे हैं वो।
तो थ्री नंबर अगर नहीं है या है तो इन चीज़ों को अपनी लाइफ में लेके आओ, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जो लोग बचपन से सिंगर हैं, रियाज तो प्रैक्टिस करते हैं वो बात अलग है, लेकिन बचपन में तो रियाज उन्होंने किया नहीं, कुछ तरीके से गले पे ध्यान नहीं दिया, फिर भी आवाज़ क्यों अच्छी है उनकी, ठीक है। लेकिन अगर नहीं है कुछ, मैं अगर आईएएस नहीं बन सकता तो मेरे को आईएएस की बुक्स बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। अगर मैं मैं एस्ट्रोलॉजर हूँ तो Astrology की मैंने इतनी डीप में आ, मेरे को बहुत जल्दी याद हो गया Astrology या लर्न हो गया, मैंने इतना आ, लेके नहीं बैठा बहुत ज़्यादा, बस याद हो गया मेरे को, मुझे अच्छे से आता है इसके बारे में पता है। लेकिन अगर मैं कुछ और सब्जेक्ट लेके बैठूंगा तो उसमें बहुत डिटेल में जाऊँगा। अब देखो यही बात मिसिंग नंबर की है, डेट ऑफ बर्थ में मिसिंग नंबर है कोई तो उस चीज़ को हमें लेके आना पड़ेगा, उस चीज़ को पहनना पड़ेगा। अब नाइन नंबर हमने दोबारा एक बार शॉर्ट में बता देते हैं, वन नंबर अगर नहीं है आपके पास या है या नहीं है तो वन नंबर क्या है, किंग, राजा है, तो राजा मुकुट पहनता था, थोड़े देर के लिए कैप पहनना या टोपी पहनना शुरू करो। राजा गोल्ड का नंबर है तो गोल्ड पहनना शुरू करो, आपके पास वो वाली क्वालिटीज़ आपके पास अपने आप ही आएंगी। अगर आपके पास आ, फादर राजा होते हैं तो फादर का फ़ोटो अपने साथ रखो, ठीक है, वो राजा की क्वालिटीज़ को चीज़ों को अपने साथ लेके आओ। अगर टू नंबर नहीं है, टू नंबर इमोशनल का है, इमोशंस भी चाहिए, आप इमोशनल डिसीजन कहीं भी थोड़ा सा भी इमोशनल नहीं होते हो, ठीक है। तो टू नंबर की क्वालिटी है, मदर का नंबर है, चांदी को पहनना शुरू करो तो आपके पास वो इमोशनल आएगा। क्रिस्टल पहनना शुरू करो क्योंकि टू नंबर थोड़ा क्रिस्टल साइड भी आ जाता है। अगर थ्री नंबर नहीं है तो थ्री नंबर होता है पंडित का, ठीक है, जितने भी साधु लोग होते हैं, पंडित लोग होते हैं और जो स्पिरिचुअल लोग होते हैं, हम कहीं ना कहीं उन लोगों को सुन भी सकते हैं, ठीक है। जितने भी टीवी पे या कोई आजकल प्रेमानंद जी का बहुत नाम चल रहा है, प्रेमानंद जी का मैं भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, उनके बारे में मैं भी सुनता हूँ, तो उनको सुनना या फिर इस मैं नहीं कह रहा स्पेसिफिक किसी को ऐसे सुनना शुरू कर दो, कहीं ना कहीं थ्री नंबर आपके पास एक्टिवेट होना शुरू हो जाएगा, आपको इंटरेस्ट आना शुरू हो जाएगा।
तो अभी आप स्टार्टिंग में मेरे को कुछ अपनी रिसर्च दिखा रहे थे और बता रहे थे वो जो मूवी की रिलीज होती है उनका भी Numerology के ऊपर असर है, थोड़ा समझाओ।
मुहूर्त पे बहुत अच्छा काम करती है Numerology. बहुत लोग मुहूर्त बहुत तरीके के होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे बहुत प्रैक्टिकली देखा, आप उठा के देख लीजिए जितने भी 2011 से आज तक जितनी मूवी रिलीज़ होकर बहुत हिट गई है, करोड़ों उन्होंने पाँच सौ हज़ार करोड़ कमाए हैं, उनके डेट ऑफ बर्थ में भी वन फाइव डबल एट और सिक्स आया है। अभी रिसेंटली एक मूवी रिलीज़ हुई है सलार नाम से, सलार का डेट ऑफ बर्थ अगर आप रिलीज डेट देखोगे तो उसमें भी फाइव नंबर टोटल बनता है। मैं मेरे को भी पता नहीं था इस बारे में, मैंने रिसेंटली देखा, मैंने कैलकुलेट किया फाइव नंबर और मैंने उसके बारे में न्यूज़ देखा तो 500 करोड़ से ज़्यादा उन्होंने कमा लिया।
तो बॉलीवुड में भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये लोग देखकर चलते हैं, या क्योंकि उनके जो नेम होते हैं, सलार में दो बार ए आता है, या कहो ना प्यार है उस मूवी में आ, ए दो बार आता है, आर तीन बार आता है। तो ये भी बहुत बड़ी साइकोलॉजी है कि नेम क्या रखते हो।
तो मतलब लॉजिकली आपका ये कहना है कि हमको नाम को पाँच पे सेट करना है और उसको भी पाँच पे सेट करना है, या दैट डिपेंड्स.
हाँ, अगर आप पैसा कमाना चाहते हो, हिट लाना चाहते हो, तो कहीं ना कहीं six number, five number, eight, double eight तो करना ही है अगर आप ग्रो करना चाहते हो तो, ठीक है। लेकिन नाम का एक अलग खेल है अगर आपका पर्सनल नाम है। मैंने देखो एक और रिसर्च किया है कि जितने भी मिलियनर बिजनेसमैन हैं, बिजनेसमैन के डेट ऑफ बर्थ में तो है, लेकिन जो वो अपनी कंपनी स्टार्ट कर रहे हैं, कोई उनका जो भी उनका नाम है, गूगल या ट्विटर, अभी एक मल्टीपल ऑफ वर्क कंपनी है टेस्ला, उनके मल्टीपल ऑफ काम है, चैट जीपीटी, ओपन एआई, सबों का नाम का टोटल उनके डेट ऑफ बर्थ से स्ट्रांगली अलाइंड होता है, है ना। इसके पीछे भी हम ये भी बता देंगे आपको, स्क्रीन पर शो हो जाएगा कि एक एक नंबर का कुछ फ्रेंडली और इनिमिकल नंबर होते हैं, ठीक है। तो आप जो भी नाम डिसाइड कर रहे हो वो शेल्डियन Numerology के अकॉर्डिंग आपको देखना है कि आपका Destiny नंबर और साइकिल नंबर के बेसिस पर जो कॉमन आपका लकी नंबर निकलता है, तो वो नाम से आपका जो भी काम स्टार्ट कर रहे हो कंपनी या कोई बिजनेस, तो उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए,
जैसे एग्जांपल लेके चलते हैं, यहाँ पे हम दिखा देंगे अच्छे कौन है बुरे कौन है, पर मुझे ये बताओ, जैसे मैं अपनी बात कर लेता हूँ, मेरा आ रहा है फाइव थ्री और नाम है मेरा टोटल फाइव पे। अब मेरे को कंपनी शुरू करनी है, मेरे को किस नंबर पे करनी चाहिए?
ठीक है। अब फाइव और थ्री आपका है तो फाइव नंबर के लिए लकी नंबर फाइव नंबर सबसे अच्छा है, मरकरी का नंबर है। फाइव नंबर के लिए जुपिटर थ्री नंबर बहुत अच्छा नहीं होता, ठीक है। तो थ्री नंबर आपके लिए लकी नहीं है, थ्री नंबर पे स्टार्ट ना करें। अगर आपको कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है, आप जो शेल्डियन Numerology का चार्ट आपको दिखेगा कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ तक एक एक अल्फ़ाबेट है, तो उसके अकॉर्डिंग जब आप कैलकुलेट करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका फाइव आता है या वन आता है। या तो आप जब आप स्टार्ट कर रहे हो तो आप सोच समझ के नाम डिसाइड करो। अगर आपका नाम ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है, बिजनेस दो तीन साल हो गया, प्रॉफिट नहीं बना पा रहे, तो वहाँ पर आपको एक दो वर्ड को ऐड ऐड करना पड़ेगा या घटाना पड़ेगा। और यहाँ पे भी हम इस तरीके से ऐड करेंगे, आप कभी भी एट नंबर ऐड ना करें, फोर नंबर ऐड ना करें। तो यहाँ पर भी आपको देखना पड़े टू नंबर को या फाइव नंबर को ऐड कर लो, फिर थ्री नंबर को ऐड कर लो, इस तरीके से ऐड करके आप उसको ग्रोथ दिला सकते हो। मैंने मैं भी इस पर ट्रस्ट नहीं करता था, लेकिन जब मैंने इसको रिसर्च किया तो मैंने देखा काफ़ी सारे जितने भी मिलियनर मिलियनर हैं, पैसा कमा रहे हैं, उन सभी का कंपनी का नाम उन्होंने जब कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया, जब कंपनी को रजिस्टर किया, वो वाला डेट भी बहुत स्ट्रांगली कनेक्टेड है।
कनेक्शन मतलब जैसे आपने मेरी बात करी तो मेरे को तीन तारीख को कोई काम नहीं करना है ऐसा, और तीन तारीख मैं डेट भी बात कर रहा हूँ यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड।
वैसे आपका डेट ऑफ बर्थ क्या था? ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो आपके लिए लकी डेट क्या क्या है? आपका फाइव नंबर लकी है आपके लिए, फोर्टीन लकी है, ट्वेंटी थ्री लकी है, या फिर फाइव नंबर से रिलेटेड जैसे थ्री नंबर है वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। थ्री नंबर वाले दिन थोड़ा सा, क्योंकि जुपिटर का नंबर है थ्री और फाइव बुध का नंबर है, तो बुध और जुपिटर की ज़्यादा अच्छी नहीं बनती।
और यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, तीन जनवरी टाइप्स या फिर हम टोटल को ऐड कर रहे हैं, ईयर प्लस मंथ प्लस सब कुछ।
डेट का टोटल भी ले रहे हैं, पूरे Destiny का भी टोटल ले रहे हैं, पूरे डेट ऑफ बर्थ।
ठीक है, वो भी तीन नहीं आना चाहिए और नॉर्मल भी तीन नहीं आना चाहिए।
और एक चीज़ और, आप इस चीज़ को भी समझ चुके हो, बहुत सारे लोग क्वेश्चन करेंगे कि मेरा 2024 कैसा जाएगा। इस पॉडकास्ट को पूरा सुना है तो आप निकाल पाएंगे 2024 कैसा जाएगा, 25 कैसा जाएगा, 26 कैसा जाएगा। आपने एक अल्टीमेट एक छोटा सा कोर्स टाइप है ये Numerology के बारे में, आप अच्छे से समझ चुके हो और एक एक टाइप, Destiny, दशा, Antardasha सब कुछ निकालना सीखा है, तो आप आने वाले ईयर भी प्रेडिक्ट कर पाओगे।
ठीक है, अब अगर कोई एडवांस में सीखना चाहता है इस चीज़ को आपसे,
अगर आप एडवांस में सीखना चाहते हैं Numerology, Astrology, तो आप मुझे इंस्टाग्राम से कनेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी हम लिंक दे देंगे, जहाँ पर आप देख पाओगे कि आप अपने बारे में कैसे जानें। Numerology का कोर्स और Astrology का कोर्स और इस सब चीज़ों का हम एडवांस कोर्स बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते
सबसे पहले थैंक यू, बहुत कुछ सीखने को मिला मेरे को भी और उम्मीद करता हूँ ऑडियंस को भी। हमने बहुत एडवांस लेके गए हैं इसको, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ऑलमोस्ट कोर्स लेवल का कंटेंट हमने बना दिया है कुछ ही आवर्स के अंदर, और बहुत सारे लोगों को अपना खुद का चार्ट वार्ट सब कुछ बनाना आ गया होगा, ईयर कैलकुलेशन आ गई होगी। मुझे तो आ गई है, अब मुझे तुम्हारा नहीं पता है, तो थैंक यू.
हैं। Thank you so much.
तो इसी के साथ ये वीडियो खत्म होती है, उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग और जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।